कुई है बही जो राम रच्छी राथा को खरतर कर भड़ा वे साखा राम स्यारामysis राम बजैजराँ राम स्याराम स्याराम बजैजराम देरज धरम मेत्र अरुमारी आपत कादर परकिये चारी जेहि के जेहि परसत्य सने हूँ शोते ही मिल ही ना कोही सने हूँ राम सिया राम सिया राम मुझे जय राम राम सिया राम सिया राम मुझे जय राम जाकी रही भावना जैसी है रघु मुझे देंखी तेंद जैसी रघु कुरेत सदा चलिया आई प्रार जार परवचन नजाए राम सिया राम सिया राम जै राम जै राम जै राम जै राम जै राम हरे अनंत हरे कथा अनंता कहीं सुनहीं पहों में थे सब संता राम जै राम जै राम राम जै राम जै राम राम सिया राम सिया राम जै राम जैरा, राम जैरा, जैरा, जैराम जैरा, मिन में तन में जन जीवन में बशे हुए जैरा मन की गठ्री, खोल के देखो, दिख जाए गेरा कर दो आप सकति हैं थार कर देन्द रभॉब कर द कर द सक द कर मोईना. कर दो कर दो रात पर देखाँ जाम नारा बना भागर की तरना. कर दो रात परनों पर यार शी देखाँ की रात पर जाम नारा की तरना . जय रम जय रमर दजयक दो जय दो जय रमर दिय रम जय eyes जय रमर दो ङ уд से रमर दो आज ए्टोम आज आज मुण इन रावब्च आज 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 जर आज आज जै श्री राम यकीनन सोनु निगम की बेहत मधुर आवाज जिसमें उन्होंने श्री राम के लिए ये भजन गाया और यकीन बानिये इस वक्त पूरा चुदेश है वो जिस तरह से राम्मय हो चुका है यकीन वहाँ पे मौझूद सोनु निगम की आवाज ने इस वक्त हम विशुष्ट गढवानने लोग पहुँच चुके हैं रामलला के प्राणप्रतिष्ठा समहारों में हम तस्पीरों में लगातार देख रहे हैं सबने अपना स्थान गरहन कर लिया है और सुभा से ही इस सिलसला जारी होके आज अब देश भर से साधू संतों के साथ साथ सा विशुष्ट गढवानने लोग हैं वहां पहुचे रामलला की प्राणप्रतिष्ठा समहारों में हिस्सा लेने के लिए और अब आपको दिखाएंगे रचनी कांथ सुपरिस्टार रचनी कांथ की प्रस्तुति सिनमा की दुनिया के भी तमाम जो लोग हैं वो पहुचे हैं वो सिनमा की तमाम जो दिगज लोग हैं वो वहां पहुचे में हैं अपनी उपस्तिती दरश कर आने के लिए तसपीरों में हम देख सकते हैं रजनीकांथ और एक ऐसी अभीनेता जिन्हें समान रूप से हर भाषा के जो दर्शक है उनसे सने मिला है, सम्मान मिला है थलाईवा, रजनीकांथ और कई राश्ट्रे पुरसकारों से सम्मानित रजनीकांथ खासतोर परुनया मंत्रित किया गया है रामलला की रान पतिश्टार समारों में हिस्सा लेने के लिए और इस मौके पर बॉलिवूट के स्टार जैकी श्रॉप भी मौजूद है और उन्होंने क्या कुछ कहा, आयो हमको सुनाते हैं बहुत प्यार लगा, बहुत महबत लगा, सब ने प्यार दिया और भगवान के मंदिरा तो कैसे लगता है इंसानों को यहां तक भुला लिए वो हमारे लिए बहुत बड़ी बात है हम तो चाहते हैं जो सब जूते निकाल कर रहा हैं तो और अच्छा है बिलकुल तो यहां पहुँचे हैं और इसी को बहुत सभाग्यशाली वो मान रहे हैं रजनीकान, जैकी श्रॉफ, अमिताब बच्चन, अभीशेग बच्चन तमाम सितारे हैं जो वहां पहुँचे हैं हमने देखा तस्पीरों में विक्की कोशल, अपनी पत्नी कट्रीना केफ के साथ, रुनबीर कपूर, आलिया भट तमाम वो सितारे हैं, तमाम वो चेहरे हैं जिनने जो भारतिये दर्शक हैं काफी जादा प्रेम करते हैं, सम्मान करते हैं और वो आज सभी लोग नतमस्तक नजर आ रहे हैं, आज श्री राम के चड़नों में और प्रभु राम ने, श्री राम ने सब को बुलाया, वहां पे सब मौझूद हैं इस बहुती एतिहासिक शन के वो गवाह बनने जा रहे हैं और मस्हूर पाश्रुगाई का अनुराधा पॉटवाल, क्या कुछ कह रही हैं, आज सुनते हैं महारस्न पीखे, शुहे कल्पमूने, सुखासी नमाबि, यतावर्न यत्तर्न मूरे नित्यकाने, शिवो राम रामे, रामी तिकाश्त तेकं परम, तारकं प्रम रूपं, भजे हम, भजे हम, भजे हम, भजे हम महारस्न पीखे, शुहे कल्पमूने, सुखासी नमाबि, यतावर्न यत्तर्न मूरे नित्यकाने, शिवो राम रूपं, भजे हम, भजे हम वनत्रत नमंजीर पालार विल्दा, नसन्मे खला, चारु पीता बरार, अहारत नहारों, नसक्का उस्तभादा, नदचंचरी मंजईरों, नमालों, नदचंधिकाश्त स्मेरशोना धराभं, समुध्यत पतंगे रुपोधी प्रकाशं, नमत्रम्भदत्रादे कोधी रधत्त, स्फुरतादे निराजनारादे काश्त पुरत्राजली नाजनी आधिभक्ता, स्फचिन्मुत्रया, भत्रया भूत्रयंत् प्रचेहं, भचेहं, स्दादामचैद्रं, द्वदैन्यन नमन्ये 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 प्रचन्ड, प्रकोपै, अटै भीशनिम्मा, रधाबिश्वरोशी, पदियं सरूपं, स्दापत्रणाशं, स्पोधन्डवानं निजे मान से, मन्दिरे संहिते ही, प्रदीर, प्रदीर, प्रभो राम चंत्र, ससव में त्रिना, कई कई दै गंदेन, स्वशक्यान भख्याच संसे व्यमान, स्वभत्ता ग्रतंगे, कपीशे महीशे, अनीकई वनीकईष, राम प्रसीद, नमस्ते दमो, स्वीश राम प्रसीद, प्रशाधी, प्रशाधी, प्रकाशं प्रकोमा, प्रसीद, प्रसीद, प्रस संसे औ्र ग्रतंगे, कि युझार, स्वीशे महीशेद, नमस्ता ग्रते दोशल्यान, प्रस्तुति आप सुन रहे थे लगातर हम आपको वहां से तस्वीरे दिखा रहे हैं आज का बहुत ही ये मंगल दिन क्योंकि आज अब से कुछी देर के बाद भगवान राम लिला की प्रान प्रतिष्ठा का बहुत ही जो आतिहासिक यो क्षण है वो हम आपको दिखाएंगे लाइव तस्वीरे और इस वक्त आप देख सकते हैं टीवी धारावाहिक जो मशहूर हुआ काफी रामायन उनमें जो राम भगवान श्री राम का किरदार निभाये थे अरुन गोविल आप उनको तस्वीरों में देख सकते हैं और महान स्टार क्रिकेटर सचिन तेंडूलकर भी आपको इन तस्वीरों में नजर आ रहे हैं वो भी इस मंगल धरा पर अपनी उपस्थिती दर्ज कराने पगवान श्री राम के नगरी अवधपुरी आयोध्या में वो भी पहुँच चुके आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं महान बल्लेवाज बिकल भारत रत्न सचिन तेंडूलकर इस पक्तसी तस्वीरों में आयोध्या धाम पहुंचे हैं और रामदला के प्रान प्रतिष्ठा समारों में शामिल होने के लिए समाज के विबिन वर्गूं से लोग यहां पर पहुंच रहे हैं और सभी में बेहत उत्सा है सभी आम जन एक आम श्रधालू दर्शनार्थी के रूम में श्रीराम भक्त के रूप में शामिल होने के लिए यहां पर आए हैं लगातार हम आपको तस्पीरों में दिखा रहे हैं क्या खास क्या आमों खास सभी आम मौजूद हैं कुमार विश्वास मशूर कवी हैं साथ में मनूज जोशी मशूर अभीनेता और बहुत ही खुशूरती के साथ इस पूरे कारिकरम को यहां पर सजाया गया है किस तरहां से हम देख सकते हैं कि तमाम लोगों को यहां पर आमंतृत किया गया है हर वर्क के हर क्शेत्र के लोगों का प्रत्रिंद्व करते लोग यहां पर मौजूद है और जैसा कि हम आपको लगातार बता रहा हैं उन्हें भी निमंत्रन भेजा गया था और वो भी इस कारिक्रम में शामिल होने के लिए यहां पे पहुँचे हैं। तो राम राजी की परिकल्पना जिसमें की हर कोई हर किसी के मन में हर किसी के हृदय में प्रभू राम का वास है वो हर कोई आज इंद्रिश्टों को भगवान राम के इस राम मंदिर को अद्भूत राम मंदिर जिक्सा की निर्मान कार चल रहा है और देखिए किस तरह से हजा तन फूलों से इस दिव्य और भव्य और नव्य मंदिर को सजाया गया है हमें कहने की जरूरत नहीं है आप इन तस्वीरों के जरिये रंग बिरंगे फूलों से सजे इन दरों दिवार को आप देख सकते हैं जै श्री राम किस तरह से लिखा हुआ है और हर कोई अपने आपको आत्म साथ कर रहा है श्री राम चंद्र कृपालो भजमर भरन भल भय दारुनम् श्री राम चंद्र कृपालो भजमर भरन भव भय दारुनम् नव कंज दो चल कंज भूख कर कंज पद कर जारुनम् श्री राम श्री राम श्री राम श्री राम श्री राम पटपी तमानाव तडित स्गूची शूची नोमी जनका सुदावदम शीरा, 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 शीरा शीरा, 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 हुआ धमाये हुआ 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 आज़ देना बंधु दिनेश दानव दाइध्य वंज निर्कंदानव रखुनांद आनद कंद खोशल चंद दशरत तौं स्री रामचंद्र कृपारु भजवड़ धरनभव भय दारुनव स्री रामचंद्र कंद खोशल चंद्र कंद खोशल चंद्र रगह द्रत त्यलका चार बुदार वंग विपोशन व् स्रे रामचंद्र कंद खोशल चंद्र कंदृ छंद्र। स्री राम, स्री राम, स्री राम, स्री राम स्री रोकुल्त, कुंघरा दिलका चारू पुदार अंगविभूशन आजान भूजा शरचापघर संग्राम जीता कर दोशन शर्चंड्रत्रपाान भायर। यर्माखखज मरफखज सूक्राइब धायर। आहा, आहा, सॽी राम Romans 1 में नचेरा जाराण, not only the उससे करिए जै और जोछे को आई आए ABS शंकर महादिवन को आप सुन रहे थे राम राम जै तयाराम और ST' धुन से ना सिर्फ आयोध्या गुंजाइमान हो रही है बलकि पूरा हिंदुस्तान, पूरा भारत, पूरा देश और साथ साथ पूरा विश्व ब्रह्मान आज राम मैं, आज डाम धुन से गुंजाइमान हो रहा है, पुरी स्रिष्टी आज राम मैं हो चुकी है। बहुत तेजी से अग्रसर है। भारत हमारी परमपराएं, हमारी रीती रवाज, हमारा सम्रद आध्यात्म ज्यान आज पैश्पिक मंच पर हमें और मजबूती देता है। आत्म नर्वर भारत के सपने को और भी खुबसूरती से मजबूती से इसाकार करते वे। आज पूरे विश्व में मौजूद भारतवासी इस एतिहासिक शन के साक्षी बनने जा रहे हैं। इस भवे विराठ मंदिर की तस्पीरें लगातार हम देख रहे हैं। जहां पर रामलला के प्रान प्रतिष्ठा कारिक्रम में बस कुछी देर का समय बाकी है। प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी पहुच चुके हैं आयोध्याधाम और पहुच जल्द वो इस कारिक्रम में शामिल होंगे। जैसा कि हम जानते हैं कि प्रधान मंत्री ने श्री रामलला की प्रान प्रतिष्ठा से पहले ग्यारा दिन का बेहत कठिन अनुष्ठान किया। इस दौरान उन्होंने उक्वास, जप और वो पूजन किया, ग्यारा दिन तक वो फर्ष पर सुए सिर्फ नारियल पानी और फल खा कर रहे। और इस दौरान रामायन से जुड़े चार राज्यों के विबिन मंदरों में भी उन्होंने दर्शन पूजन भीके। और आज वो घड़ी आ गई है, वर्षों के अभिलाशा, तपस्या पून हो रही है, जब श्री राम का नारा सिर्फ आयोध्या धाम में नहीं, बलकि पूरे विश्व में गूज रहा है। और आयोध्या के इस प्रभाव को जैसा कि हम लगातार आपको कह रहे हैं, आयोध्या के इस प्रभाव को वही जानता है, वही समझता है जिनके हृद्य भगवान, श्री राम, विराजते हैं। आज इन तस्वीरों के जरीए आप समझे, आज आयोध्या कई सद्यों और कई युगों और समय की परिदी से भी परे, समय की तमाम आन्यमित्ताओं को पार करते हुई, प्राचीन से आधुनिक युग तक पहुँची है, आयोध्या। और समय की इसी परिदी में, जो आज भी शास्वत है, स्थिर है, वो है भगवान राम के लिए उनके भक्तों में भरी हुई भावना, और उन्ही भावनाओं से ओतप्रोत हैं, पुरे भारत वर्ष के लोग। आज हर किसी के हुदय में भगवान राम का नाम सहज ही निकल रहा है, और न सिर्फ आज बलकि बीते कई दिनों से, कई महिनों से हम लगातार आपको दिखा रहे हैं, कि न सिर्फ आयोध्या, न सिर्फ भारत, बलकि विश्व के अलग अलग जगों से भी भगवान राम और उनके नाम के सार्थी निकल पड़े हैं, चल पड़े हैं, उनके मन में एक ही नाम है, उनके मन में एक ही भावना है, उनकी जुआ पर एक ही नाम है, भगवान स्री रा राम का वो इस खशन को अपनी निश्शल आखों से एक एक पल को कैद कर लेना चाहते हैं वो चाहते हैं कि भव्य राम मंदिर जल्दी से जल्दी मूर्त रूपले साकार हो और ये तस्वीरें उन्हीं साकार रूप को लेता हुआ हम सब के सामने इस वक्त दिखाई दे रहा है अवद पती राजा राम अपने इसी भव्य दिव्य और नव्य मंदिर में विराजेंगी सज चुका है पूरा आयोध्याधा क्योंकि यहां विराजने वाले हैं प्रभुश्री राम भारतिय संस्कृति भारतिय दर्शन भारतिय परंपराओं कि अगर हम बात करें तो अलोग एक आयोध्या इसकी महिमा अप्रंपार है आज कणकण में कैसे राम बसे हैं उसकी हम एक जलक देख रहे हैं राम हम सभी के हैं सभी के दिलों में राम बसते हैं इसकी एक जलक हम देख रहे हैं तो कहीं न कहीं ये तस्पीरें, पूरे विश्व को एक शान्ती का संदेश दे रही हैं, एक जुटता का संदेश दे रही हैं, समरस्ता का संदेश दे रही हैं, जब विभिन भाशाओं को बोलने वाले लोग, विभिन प्रांतों के, विभिन शेत्रों से आने वाले लोग, ए गक्साथ, एक जुठ हुए है ये भी अद्वित्य है एतिहासिक हैं। सब एक ही सूत्र में पिरोय में यहां पर राम की जो भक्ती है। उसकी शक्ती का एसास हम यहां पर देख रहे हैं। लगातार इतने दिनों से राम लला के प्राण प्रतिष्ठा की तयारियां हम देख रहे हैं वो तयारियां अपूर्ण हो चुकी हैं अब समय आ गया है उस पूजन का उस राम लला के प्राण प्रतिष्ठा समहारों का जब उनके दर्शन मिलेंगे यहां पे सभी को और किस तर अनुष्ठान यहां पर प्रारंब हो गए थे 16 जन्वरी से और जिस तरह से शास्ट्रे परंपराओं का पालन करते वे प्राण प्रदिष्ठा का कारिक्रम अभिजीत मुहरत में किया जाएगा उसमें भी बस थोड़ा ही समय बाकी है आज हम बात करते हैं ज्यान की नवाचार की लेकिन आज एक आध्यात्म गुरू के रूप में भारत ने जो अपनी पहचान बनाई है शांती का संदेश लेकर शांती के तलाश में आज दुनिया भर से लोग पहुँचते हैं भारत आज रामलला की शरण में एक बार फिर आज उटे हैं ये तमाम लोग जो वस इंतजार कर रहे हैं उनकी एक जलक पाने का कंचन कलस विचित्र समारे सबही धरे सजनिजनिज द्वारे बंदनवार पताका के तू सब नहीं बनाए मंगल हे तू इस चौपाई का भावार्थ ये क्योंकि आज भगवान राम अपने इस भव्व्व दिव्व और रव्व्व मंदिर में विराजने वाले हैं तो इसका अर्थ भावार्थ ये कि सोने के कलशों को बहुत ही अलग रीती से स्वर्ण मानिक के से अलंकृत कर और सजा कर सभी लोगों ने अपने अपने दर्वाजों पर रख लिया क्योंकि भगवान राम पधारने वाले हैं सभी लोगों ने मंगल के लिए बंदनवार ध्वजा और पताकाएं लगाई अपने अपने घरों पर सारी गलियां सुगंधित द्रवों से सजाई गई सिचाई की गई गज मुकताओं से रचकर बहुत सी चौके पूराई गई अनेको प्रकार के सुन्दर मंगल साज सजाए गए और हर्ष पूरवक नगर में बहुत से डंके बजने लगे चौपाई में कहा गिया है कि बिथी सकल सुगंध सिचाई गज मनी रची बहुत चौक पूराई नाना भाती सुमंगल साजे हर्ष नगर निसान बहुबाजे सारी गलियां आज आयुद्या की खुश्बूर उस महक से राम नाम के महक से महक रही है आनन्दित होटी है गजमुकताओं से रचकर यहां की चौक चौराहे जो हैं भोस सच चुके हैं अनेको प्रकार के सुन्दर मंगल गीत साज सजाए गए हैं और इन तस्वीरों में दे पुलों से इस दिव्य और भव्य मंदिर को सजाया गया है और ना सिर्फ यह मंदिर बल्कि अगर आप आयुद्या में आप जाएं या जो लोग वहां पे हैं वो इस बात को देख रहे होंगे अपने नया नाभिरामों की दृश्बूर से कि किस तरह से उन तमाम गलियों को उन तमाम सडकों को आज फुलों से सजाया गया है पुष्व की बारिश हो रही है भगवान राम के नाम की वर्शा हो रही है पूरे आयोध्या में पूरे हिंदुस्तान में कहते हैं कि जहां तहनारी निशावरी करहीं देही असीस हरश और भरहीं कंचन थार आरती नाना ज दूबती सजे करही सुभगाना यानि कि स्त्रिया जहां तहां निशावर कर रही है और अपने हिर्दय में हर्शित होकर आशिरवाद दे रही हैं स्वभाग्य शाले स्त्रिया सोने के थाल में अनेको प्रकार की आरती सजाकर मंगल गान का रही है तमाम वो लोग आज अपने आपको सौभाग्य शाली मान रही है जो इस इतिहासिक शन का साक्षी बनने जा रही है ये कल्पना से परे है अनुभूतियों का समय है तमाम वो लोग जो इस पक्त इस इतिहासिक शन को देख रहे हैं वो बेहत भावक और भाविहल नसर आ रही इस तरह के मनुभावों से गुजर रही है एक अलग तरह की भाव भक्ती है भक्ती की शक्ती है जो इस वक्त पूरे वातवरण में आप महसूस कर सकते हैं एक यात्रा है आध्यात्मिक यात्रा है अभीवेक्ती की यात्रा है अनुखूती का अफसर है जो शायद शब्दों में वाया करना मुश्किल हो पा रहा है इसकी व्यापक्ता इसकी गहराई हम सभी के दिलों में हैं यकीनन आज हम कह सकते हैं कि प्रभूश्री राम के प्रती एक सम्पूर समर्पन का जो आधर्श यहाँ पर इन तमाम लोगों ने स्थापित किया है वो लंबे समय तक रहेगा आज के बाद एक अध्वितिय सभितागत यात्रा जिसकी हम लगातार बात करते हैं उसका एक एतिहासिक चरण यहाँ पर पूरा होगा और जिन धार्मिक परंपराओं की पदतियों का नुसरन हम कहते हैं कि भारतवर्श करता है वो सिर्फ एक पदतिया नहीं है सिर्फ रिती रिवास नहीं है जीवन जीने की एक शैली है एक त्याक की भावना से फ्रिरित होकर हम कह सकते हैं आध्यात्म के एक अलग ही पड़ा है जिससे आज गुजरते वे नजरा रहे हैं तमाम वो लोग जो आज इस एतिहासिक श्ण का हिस्सा बनने जा रहे हैं भारत जाना जाता है पूरे विश्व को स्चांति का संदेश देने के लिए आध्यात्म का संदेश देने के लिए और बहुत-बहुत domu को जिनकी अथक प्रयासों और मेहनत से आज हम तमाम लोग इस एतिहासिक शन का साक्षी बनने जा रही है आज भारतिये विरासत एवं संस्कृति को और सम्रुद करने की दिशा में हम एक बहुत बड़ा कदम आके बढ़ा रही है भारत की विकास यात्रा को एक और नए पाइदान पर ले जाता हुआ ये एतिहासिक शन इसको हम तस्पीरों में देख रहे हैं आज हर भारती उनकी आँखें इस दृष्ष्र को देखकर भावुक होगी हर किसी के मन में आज भगवान राम के प्रती आस्था और भी उमड़ पड़ा है उनके आराध्य भगवान श्री राम और वो सभी एक ही बात कह रहे हैं अपने आराध्य से हे भगवान हे श्री राम आप तो दुखों को हरते हैं आप सुर्य कुल रुपी कमल वन को प्रफुलित करने वाले हैं हम सभी भगवान श्री राम की आरती उतार रहे हैं आयोध्या नगर की शोभा आयोध्या की संपत्ति और आयोध्या के कल्यान का वेद श्रेश जी और सरस्वती जी वर्णन करते हैं वो कहते हैं कि तेव यह चरित देख ठगी रहीं उमा ता सुगुन नर कीमी कहीं नगरवासी कहते हैं कि यह चरित्र देखकर हम अचंभित हो जाते हैं स्तंब स्तब्ध हो जाते हैं और इसी पर भगवान श्रीव कहते हैं कि हे उमा तब भला मनुष्य उनके गुणों को कैसे कह सकते हैं नारी कुमुदिनी अवधसर रघुपति बिरह दिनेश अस्त भय बिगसत भई निरखी राम राकेश अयोध्या हर्शित है अयोध्या प्रफुलित है अयोध्या अहलादित है और ना सिर्फ आयोध्या बल्कि हम सभी जो इस एतिहासिक गौरवशाली पल के साक्षि बन रहे हैं हम सभी आज उत्साहित हैं आहलादित है वो कहते हैं कि स्त्रिया कुमुदुनी है आयोध्या एक सरोवर है और श्री रघुनात जी का विरह सूरी है और इस विरह सूरी के ताप से वो मुर्जा गई थी अब उस विरह रुपी सूरी के अस्त होने पर श्री राम रुपी पूर्ण चंद्र को निखर कर वे खिल उठी है आयोध्या की नारी इस पात को अपने हिर्दय से बार-बार कह रही हैं कि हम तो कुमुदुनी हैं लेकिन आयोध्या एक सरोवर है और श्री रघुनात जी का विरह सूरी है कभी-कभी इस विरह के ताप से वो मुर्जा गई थी जोकि 500 वर्षों का एक लंबा इंदिजार उन्हें देखना पड़ा भगवान तो सिर्फ 14 वर्षों के वनवास पे गए थी लेकिन आधुनिक काल में 500 वर्षों का इंदिजार उन्हें करना पड़ा है वो सभी मुर्जा गए थी लेकिन अब उस विरह रूपी सुरी के अस्त होने पर स्री राम रूपी पूर्ण चंद्र को देखकर वो निखर उठी हैं वे खिल उठी हैं आयोध्या का हर वासी आज इसी तरह से खिल उठा है वो कहते हैं कि अनेक प्रकार के शुब शकुन हो रहे हैं आकाश में भी नगाडे बज रहे हैं नगर के पुरुश्रों और स्त्रियों को दर्शन द्वारा क्रितार्थ हो रहे हैं वो आओ चलें हम सभी चलें भगवान राम चंद्र जी के महल के तरफ चलें और आपके सामने वो महल आराध्य भगवान श्री राम का अद्भुत अलोकिक दिव्वे नव्वे भव्वे ये मंदिर हम सब के सामने हैं अयोध्यावासी कहते के आओ चलें उसी भगवान राम चंद्र जी की महल के तरफ चलें शुब हो रहा है आकाश में नगाड़े बज रहे हैं क्योंकि भगवान आज दर्शन देने वाले हैं और उनके दर्शन से हम सभी अयोध्यावासी क्रितार्थ हो जाएंगे तो आओ चलें हर कोई चलें और इन दिष्टों के जरी fraction आज पूरा भारत देश भावक हो रहा है उनके मन में उनके हिर्दै में उनके उर में भगवान स्रीराम उनका एक एक शब्द गौंज रहा है कानों में गौंज रहा है आखों में दुश्रिमान हो रहा है अद्भुत अलोकिक अयोध्या के हम आपको दर्शन करा रहे हैं और इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं टनो फूलों के जरी लगवान राम के इस दिव्य नव्य और भव्य मंदिर को सजाया गया है ये दो तयारी है प्राण प्रतिष्ठा की जब चिर अभिलाशा हो रही है पूरी और प्राण प्रतिष्ठा समारों फून होने के बाद शाम को अयोध्या दीपों से जगमगाएगी यहां राम ज्योती प्रज्वलित कर दिपावली मनाई जाएगी इसके साथ ही देश भर के हर शहर में आज राम ज्योती प्रज्वलित की जाएगी दिपावली मनाई जाएगी मकानों दुकानों प्रतिष्ठानों पराणिक स्थलों पर राम ज्योती प्रज्वलित की जाएगी आयोध्या सर्यू नधी के तटों की मिट्टी से बने दीपों से रोशन होगी राम लल्ला, कनक भवन, हनुमान गडी, गुपतार घाट, सर्यू तट, लता मंगेशकर चौक मणी राम दास चावनी समेच, सो मंदिरों, प्रमुक चराहों और सारवजनिक स्थलों पर दीप प्रजुलित किये जाएंगे और कुछ ऐसा ही आलम सिर्फ भारत ही नहीं, बलकि पूरे विश्व में हमें देखने को मिल रहा है हम लागातार आपको दिखा रहे थे किस तरह से तस्पीरे सामने आ रही है दुनिया के कोनी कोनी से, दुनिया के बड़े-बड़े शेहरों से जहां पर राम दास के प्रान प्रतिष्ठा समहरों को ध्यान में रखते वे कई कारिक्रमों का आयोजन किया जा रहा है कही तरह के हर जगा हम सुन सकते हैं, राम दाला के लिए भजनों की आवाज गूज रही है प्रभु की कृपा भायो सब काजू अर्धार जब प्रभु की कृपा होती है तो सारे काम हो जाते है पांसो वर्षों के तब के बाद आखिरकार सोंबार को धानी है हम कह सकते हैं कि आज प्रभू श्री रामलाला अपने नव्वे भव्वे और दिव्वे महल में विराजने जा रहे हैं आज प्रधानमंत्री मोदी उत्रप्रदेश के मुखेमंत्री योगी समेच संसमाज अतिविशुष्ट लोगों की उपस्तिती में आज रामलाला के श्री विग्रह की प्रान प्रतिष्टा कहती हासे का नुष्ठान संपन होने जा रहा है आयोध्या नगरी इस वक्त अपने अलौकिक रूप में हैं अपने अद्भुत रूप में हैं फूलों की तरह सजी हुई है अवत्पुरीव में ही नहीं पूरे देश में एक उत्सव सा माहौल है आज आयोध्या धाम समेट पूरे देश के मंदिरों में राम, संकीर्तन और राम चरित्मानस का पाठ हो रहा है लगातार हम आपको लाइव विश्वल्स दिखा रहे थे जब मशूर अगायक, सोनुनिगम, अनुवाधा पॉडवाल, शंकर महादेवन सरीखेक से बढ़कर एक लोग महा पहुंचे हैं और उन्होंने कैसे अपने मधुन्द्वनी से, अपने भजन से पूरे महोल को और भी जादा राम मय बना दिया है राम की भक्ती की ये शक्ती है जो आज अपने पूर रूप में सामने आ रही है बिल्कुल तो इन तस्वीरों के जरीए आप भव्य, दिव्य और नव्य मंदिर को देख सकते हैं प्रभुश्री राम का ये मंदिर और आज पूरा युद्या, नर, नारी, हर कोई आज खुश है, खुश्यों से जूम रहा है वहां के गलिया आज नाच रही है, गा रही है, मंगल गा रही है, हर एक कदम, हर एक फग, सिर्फ एक ही दिशा में जा रहा है भगवान, स्री राम के इस अद्भुत, मंदिर की तरफ और वो कहते हैं कि जिनकी विरह में आप दिन रात सोचते हैं, घुल मिल जाते हैं आत्म साथ करते हैं, वो रगुकुल के तिलक है, वो रगुकुल के सूर्य है, सज्जनों को सुख देने वाले और देवताओं और मुनियों के रक्षक भगवान राम है जासु बिरह सोचहु देनिराती, रटहु निरंतर गुन गुन पाती, रगुकुल तिलक सुजन सुख दाता, आयहु कुसल देव मुनितराता हर कोई आज अपने प्रभूर राम को अपने अपने तरीके से याद कर रहा है आज पुरा देश राम मै हो गया है, राम नाम के सागर में हर कोई डूब की लगा रहा है भक्ति के सागर में हर कोई डूब उतरना चाहता है और हम भी इन तस्वीरों के जरी हम आपको वो एक एक पल एक एक शन की वो तस्वीरें आपके अपने समाचार चैनल आपके अपने चैनल दूर दर्शन के जरी लगातार पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि आप भी भगवान राम के अपने आराध्य के भक्ति में डूब जाएं। बारा बचकर उन्तीस मिनट आट सेकिंड से लेकर बारा बचकर तीस मिनट बत्तिस सेकिंड का मुहरव चुना गया है। और प्राण प्रतिष्ठा उत्सव में घनम आपको बताएं कि तमाम देश से दुनिया से हास तोर पर विशिष्ट महमानों को आमंतृत किया गया है। और अविवार से ही इन महमानों का आयोध्या धाम पहुशने का सिल्सला जारी हो गया था। करीब एक आकड़ा है, करीब 7000 के आसपास कर्माने आयोध्या में इस खास शमारों में शामिल हो रहे हैं। और लाखों की संख्या में इस फक्त आम और खास लोग अयोध्या धाम में मौझूद हैं। गर्ग्रह में प्रान प्रतिष्ठा कारिक्रम के पून होने के बाद सभी महनुभावों को दर्शन कराया जाएगा। और इस समारों के अनुष्ठान को लेकर भी काफी खास तैयारियां की गई हैं। वो भी बेहत भाफे होने जा रहा है। सभी प्रक्रियाओं का समनवे समर्थन और मागदर्शन करने के लिए 121 के करीब आचारे होंगी। और तमाम जो विशिष्ट जन हैं वो मौझूध हैं इस वक्त हम देख सकते हैं इस वक्त परिसर में। यहाँ पर किस तरह से आज हम सभी बेहत सभागेशाली हैं जो इस एतिहासिक शन के साक्षी बनने जा रहे हैं। और हम सभी जानते हैं कि आयोध्या की जो जड़े हैं वो हिंदू पौरानिक कथाओं में गहराई से अंतर नहीं थे हैं खासकर महाकाव विरामायम में और आयोध्या की कथा सर्यू के बिना तो बिलकुल अधूरी है। माना जाता है कि मर्यादा पुरुशुत्तम श्री राम के अवतरन और लीला परमधाम गमन की साक्षी रही सर्यू नदी का उद्गमस्थल कैला श्मान सरोवर है। और मानेता ये भी है कि सर्यू के रूप में भगवान के आशू आयोध्या में प्रभाहित हैं। और इस नदी का जो बर्णन है वो तो रिगवेद में भी मिलता है। और हम लगातार आपको इस बात को बता रहे हैं सुबह से ही कि आयोध्या के प्रभाव को उसके महात्मे को वही जान सकता है जिनके हरदय में भगवान, श्री राम, विराजमान होगा। आज आयोध्या कई सद्यों और अभी बैठने की कृपा करें, जब वो पैदल चलकर आएंगे तो आपको लग जाएगा, वो पैदल आने के लिए उन्हें सूचना दिये, वो पैदल आएंगे, अभी बैठ जाएए, मैं उत्री भाग के संतों से निवेदन करता हूँ, जाएए कर दो कर दो कर दो कि मारनी प्रदार मंत्री जी मुर्वी द्वार से पैदन अगवान का एक छत्र लेकर ऊपर चड़ रहे हैं वो सीधे दर्म ग्रह में प्रवेश करें हैं सिंग द्वार से प्रवेश हो गया निर्ट मंदप में प्रवेश कर गये रंग मंदप में प्रवेश हो गया प्रवेश करने बादे हैं वही पर सब रस्टी गड़ राट्री एस्वाइशक संग के सर्कंग चालक डप्टर मोहन राव भागवद उक्तर प्रवेश के माननी मुक्रहंत्री योगी आदित्त नाथ जी उक्तर प्रवेश की राज्यपाल महदया अनंदी बेन पतेल राम जन मुमी तीर्ट छेत्र के अध्यक्ष मिर्ट गपालदाज जी माराज उपस्थित है तेशाव पारशनन जी वासुदेवानन सरसोती जी माराज यूग पुरुष्ट परमानन जी माराज अन्य सभी ट्रस्टी गण वहीं पर उपस्थित है बारा बजकर साथ मिनट हो गया है गर्भ ग्रह में प्रवेश हो चुका है चादी के छत्र पर में हाथ में लिए गोविन देगरीगी शीराम के उसकर्व ग्रिती ओर पढ़ारते हुए एक एक कदम बढ़ाते हुए अनेक मंडपों को पार करते हुए पांच मंडपों को प्रार करते हुए उस अध्वुथ्षन के साक्षी होने जा रहे हैं जो विश्व में एक इतिहास रचेगा जो कि वैकुंट का हिर्दय कहा जाता है आज अत्यंत प्रफुलित है आज उल्लास चारो और आज आनन्द चारो और क्यों नहों भगवान शीराम पढ़ारे हैं भगवान शीराम प्राण प्रतिश्चित होने जा रहे हैं चेतना का संचार होने जा रहा है भगवान शीराम क खड़े भक्तों को दर्शं देंगे नव्व्य और भव्य रूप में साथि साथ पुराने राम्लाला विराजमान भी अपने स्वरूप में स्वर्ण सिंगासन पर भक्तों को दर्शन देंगे वो दिव्वे दर्शन जिसके लिए सभी की आँखें तरस रही थी दिव्वे छण योगांतकारी छण प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी पहुच चुके हैं गर्वग्री में प्राण प्रतिष्था होनी है भगवान शिरिराम के बाल मूर्थ के बाल विग्रह की इन छणों को अगर देखें तो प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी समूची सनातन संस्कृति के बिंब के रूप में करतब्य परायन स्वरूप में धर्म परायन स्वरूप में 140 करोड देशवासियों के प्रत्दित के रूप में तेज तप और तपश्यर्या के पर्याय के रूप में भारत भारतियता के अग्रदूप के रूप में और साथ ही साथ सनातन संस् प्रदर्शन के आज दिन को पुरी दुनिया साक्षी हो रही है और अगर देखें तो लिश्चित तोर से जिस तरीके से प्रधानमंत्री जी पहुंचे हैं कहा जा सकता है कि वह शंकर का तेज लिये आता है सत्यस्तनातन शाश्वत का वह वेग लिये आता है माथे पर अपने त्रिपुंड सजाकर जगदगुरु भारत का संदेश लिए आता है और वह संदेश है वसुधेव कुटुमखकम का वह संदेश है सरवेभवंत सुखिना का वह संदेश है कृढवंतो विशमार्यम का वह संदेश है वयमराष्टे जागरयाम पुरोहिता का यानि कि हम राष्ट में जागते रहें और राष्ट निर्माण में हम सनलगने रहें आज इतिहास लिखा जा रहा है सब्तु पुरियों में सरवश्रेष्ट भगवान श्रीराम की जन्मभूमि अयुध्या में दिव्य भव्य नव्य मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा के लिए यह संकल्प है उन बलिदानियों के लिए यह संकल्प है उन राम भक्तों के लिए यह संकल्प है भारत भारतियों के लिए यह संकल्प है सनातन संस्कृति के लिए यह भारत के जगत गुरु स्वरूप का भी संकल्प है और आज हम साक्षी बन रहे हैं प्रधानमंत् प्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रणप्रण भारत के अलग-अलग मंदिरों में जा करके अपने इस भगवान शी राम अपने इस भगवान शी शिव का दर्शन किया है और शिव की बात है तो आप देख लिजे कि जो पीछे आचार्य इस वक्त आपको दर्शन दे रहे हैं वो काशी से पधा रहे हैं वही काशी जो को निकाला है जिनोंने जो भूमी पूजन का भी जो जोतिशाचारे का महत तो बताते हुए दिखाला था और इस वक्त आप देखिए कि गर्वग्रे में बहुत ही विशिष्ट महमान प्रधान मंत्री के साथ इस वक्त RSS के प्रमुख मोहन भागवत जी भी पधार चुके ह वर्तमान में कहा जाए तो भगवान शीव सबसे अतधिक प्रसंद क्योंकि स्वामी सखा और मित्र ये तीनों ही संबन भगवान शीव का भगवान शीराम से आदे अद्भुक्षण आपके समक्ष अद्भुत च्ण युगांत कारी च्ण इतिहास में स्वराचरों में दर्ज होने वाला च्ण कहा जा सकता है अरुण गान पर महा प्रगतिका अब यह मंगल गान उठा है करवट बदली अंगणाईली सोया हिंदुस्तान उठा है ये संकल्प के सिध्ध होने का दिन है ये हमारे पुर्खों से किये गए वादों का पूर्ण होने का दिन है ये विधाता से दिये गए वचन को पूर्ण करने का दिन है ये उस शपत के पूरा होने का दिन है जब कहा गया कि जन जन के मन में राम रमे और प्राण प्राण में सीता है हर हिर्दय की धड़कन रामा पगपग पर बनी पुनीता है यदि राम नहीं है श्वासों में तो प्राणों का घट रीता है नरनाहर श्री पुर्शोत्तम का हम मंदिर भव्य बनाएंगे सौगंध राम की खाते हैं हम मंदिर भव्य बनाएंगे और आज सौगंध के पूरा होने का दिन है आज विधाता स का दिन है वंदन का दिन है अभिनंदन का दिन है अरपन का दिन है तरपन का दिन है पुर्खों के अभिलाशा के साच्छात होने का दिन है आज सकल मनोरत पूरा होने का दिन है अजय जिस तरह से आपने पुर्खों के याद दिलाई तो यह जो पौश मास है अश्विनियों ब मुद्र मंधन के लिए आधार दिया उस मंदरा चल परव्यक को जहां से मतने के बाद अनेक रत्न पैदा हुए जो आज भी श्रिष्टी की प्रकृती की इस ब्रह्मभांड की स्यवा में लगे हुए हैं मा लक्षमी का प्रादुर्भा हुआ उनी रत्नों में सबसे पहले वि प्रवित्रिति पर जिस वक्त आज संकल्प ले रहे हैं पधानमंत्री नरेद्रमोदी संपूण रास्टी तरफ से संपूर्ण विश्व की तरफ से भगवान शी राम की प्रतिमूर्ति में प्रांटतिष्था के सवरूप के रूप में आज मग्न है अनुमान जो की दिराज हैं आज सबसे ज़्यादा प्रसंद है भगवान शिव जिनकी नगरी से पधारे ये आचार मंत्रों 4 के बीच में संकल्प करा रहे हैं सपश तोर पर आप देखेंगे ये जो आहवान किया जा रहा है जब रगुपति रागव राजा राम पतित पावन सीता राम और आज भगवान रागव के रूप में पधारने वाले हैं वो न रगुपति हैं वो न राजा राम हैं न सीता पति हैं आज सिर्फ और सिर्फ कौशल्या के रागव हैं और बहुत प्रतीक्षित क्षण जब प्राणपतिष्ठा के बाद भगवान शिराम खड़े होकर के आज भगवान शिराम अपने पांच वर्ष के उस अद्भुत छवी का दर्शन देंगे और साती साथ पुरानी जो विग्रह है उसके समक्ष जो संपूर्ण जो मानवता है उस वक्त नतमस्तक होगी आप देख रहे हैं गर्वग्रह पवित्र गर्वग्रह जिसका संपन हो चुका है और ये अद्भुक्षन जब प्रधान मंत्री इस वक्त श्रीराम लला के सामने पहुचने ही वाले हैं बहुत ही पवित्र दिन आज का और द्वादशी का दिन कल तो पूरी अयोध्या ने एकादशी की लेकिन ग्यारह दिनों से अपने वरत के जरिये एक तपस्वी की भाती रधान मंत्री मोदी ठीक उसी तरह से जैसे भगवान श्रीराम ने राजा भुशेक से पहले भूमी पर शयन किया भगवान श्रीराम ने राजा भुशेक से पहले जैसे अन्नजल का त्याग किया महर्श वसिष्ट के कहने पर उने ने सारी गतिविदिय पन्यूज वचिका का दाल्म उालर लात। कर दो कर दो प्रशार अभी त्यर्थम। इस तर्वले आरस्टस्वाइबनाटि इस जन्मगू अभूमत्तं आगे बंचरें नग्पड़के तीसंचो बंदे हाग। एदकर एदकर वक्तभादे नग्षो प्रादे नग्पड़के तार, एदकर कि यूद आई जाओ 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 इस वक्त आप देख रहे हैं ये जो अध्भुक योग बना है आज मध्यान में लगवग साढ़े बार बजे अयोध्या में श्री राम जन्म हूमिस्थान पर नव निर्मित मंदिर में श्री राम भगवान के प्रतिष्ठा होगी ये मेश लगन है वरिश्चिक नवांश है औ और अब जी कुषण है मृक्षीर्स नक्षत्र है जो कि भगवान चंद्रमा के साथ जुड़ा हुआ है और आज सोमवार का बहुत ही अध्भुत दिन जिसमें ये परम योग बना है एंद्र योग, आनंद योग, सरवार्थ सिद्धी योग, अमृत सिद्धी योग, पूर अमेश गुरु की परमपरा दिश्टी होने से राज योग बन रहा है इस अध्भुत योग में ये जो प्राणपतिष्ठा होनी है साड़े बारव बजे जिसके लिए 84 सेकंड्स का समय निर्धारित किया गया है आप समझें कि मकर में इस वक्त भगवान सूर्य हैं और उनक अध्भुत है और इससे राम राज जी की प्रतिस्थापना करने में भारत को अवश्य मदद मिलेगी और इसी संकल्प के साथ आज इस प्राणपतिष्ठा समारों की शुरुवात हुई है और अपसे थोड़ी ही देर में वो दिव्वक्षण आने वाला है जब भगवान श इसका इंतजार सदियों से लोगों का था वो खषण समीफ है इसका समुचा चराचर यक्ष गंधर्व सुर नर हर कोई आकर उसका साक्षी बन रहा है समुचे भारत के सभी पंथ संप्रदाय मत मतांतर सभी धर्मों के धर्माचार महामंडलेश्वर हर कोई यहां मौजूद और निश्यत तोर चाकर देखें तो इन ही खणों के लिए कहा गया है कि नमन करें इस मात्र भूमी को नमन करें आकाश को बलिदानों की प्रिष्ठ भूमी पर निर्मित इस इतिहास को असंख्य जो बलिदान दिये गए उस पर आज संकल्प के सिध्धि का दिन है आज इति संकल्प के बाद पूरे देश से कि अरुणोदय हो चुका वीर अब कर्म छेत्र में जुट जाएं अपने फून पसीने से नवयूग धरती पर लाएं नवयूग की कामना धरती पर नवयूग लाने की कामना हमारी ही संस्कृति करती है तो सत्य है शास्वत है सनातन है जो व बद्राक्रत वो यंद्विश्वता की बात करती है तो सर्वेस बहुंद्व सुक्ना सर्वेस संदु निरामया की बात करती है तो संपूल्प चराचर के कल्यान की बात करती है हमारी ही संस्कृति है समस्त्र विश्व में बंदुत और लों कल्यान के लिए प्राठना करती ह मंत्र देती है जिस तरह से लोगे आप भगवान शीराम का विक्रह देख रहे हैं जिनों ने इस प्राचीन स्वरूप में इसी स्वरूप में लोगा को दर्शन दिया भगवान भारत तरह शीलक्षण और शीच्रक्षण के साथ लगाता चारुपा इस वाल रूप में दर्श प्राच्षण के लिए और इसलिए जो मूर्ति का निर्माण है वो कृष्ण मूर्ति का निर्माण किया गया है और क्या मनें इंच की जब मूर्ति प्राण पति श्थित की जाएगी तो शुक्र मूर्ति के लिए जे प्राण पति शुक्रांप इसलिए भावन के लिए यहां घुक्राण पति प्राण पति शुक्राइब करें रहा है और जगत के कामना करने के लुवत हो रहे हैं पुदान मंत्री नरेंत्र मोदी को दो ना देखा जब नौ। और दस नमबर उनीजों का वासी को अधान मत्री ने उस समय निखा आने घेट मांगी एक लेग में साधिना पत्रिका में और उन्होंने कहा कि यह अग्षाण सांस्किनिक्स को कंद्रता का जाप्रूश करता है धिन्दू चेत्ना इकाश इस्तभका की दिन है जब लाम करते हैं सब्सक्राइब लुक्त ने इसमें जलका बोप करके इस अंदिक गाउं में दादा आरे से जब लेंगे लेंगा का पुश्व नचालं किया अवन्वय किया शोंदात्या अगर अगर एक आथ बता है अगर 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 एक आथ बता है अगरे करें इस तो बांदे में पुरिया है आफी उट्राइग अगर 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 इस तो बता है अगर अगर अंगर आःगर इसकी बताइव आप इसकी आउट प्रोड़नस कि ईखरो दुनर भराप कि आंग फाहर toda अगु ऑ यु इस उना अ ein वाणिका आ ऐल çekुत हुद मिरिंऀ आप लग वा ईखरो, त Hallelujah अभात मैं, अउम व्योह, ह唉 आण, सही कर्दोर्ड कान करता लग जघ्ता भ्यानिवां जखत लें आंट ए जटांट प्रुश्वर देना प्राजण जटन याँड़ मंदुब्सक्नीडन जटन सब्स्टर्यग शन्देश्वां हिश्तर का थैंट लगा मुझे आए crack ... ऑ़नोर्यास वाला कर्छist कहाई नहीं से थिएर। जाला कर्छाई गर मुषिदे का जाला किवेख़ाज गलवा समुदों जालridट वहते जालर को वहते जाल्यास टरुववार मुषिछ व tá जंधर me मुष्णया झालुट कर्छा झालो कर्छा मुष्णया वालुट यहक करनताना रे ढिटकी जह कलदा एपड़ी दिप ए यह हनु जया है खिप ढ legen वे résत शेनुर दो जह कलद pos'tर हो जह ह हुआया ऴॉ कि परे वी गे खफ़ crushedे वा थैं जह कलदाना जह कर edge on स्थीन, स्थीन, सफ्षीन, क्वíbूाओ ऑछाओ, महों अएबिएंड़ा कि ओढ़े, आप एकने बन्hatाव, आप स्पीन, कुआ किन ए जो जादे इजक कमने जो इतक状況 धाना हाओ, स्थीन, ऑश्वरोण, था पिटरर्दिन, बन्तना हाओ, ऑडिन, पिफ्टिन, न्विंवरे करें तो कि अधनने करें तो क सब्सक्राप करती है आप जक्षे दिशाते भार्ती बाईउचे ना के है निगों प्रादार है कि अच्छे दोनों हेलिकाप्टर अब शर्यू मया और राम की पैड़ी की ओड़ता है संपूर्ण भारत और संसार के मीडिया कर्मी अर्थाट इलक्ट्रानिक मीडिया, प्रिंट मीडिया, सोशल मीडिया, यूट्यूबर्स सब वही पर एकत्रित है झाल कर्मी पड़ता है कर दो कर दो कर दो कर दोड़ो कर दो कर दो लूव्ट कर दो कर दो कर दो आ्雷 कर दो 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 जो है झाल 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 मेर झाल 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 प्रध्व विहवल पुर्धान मंत्री नरेंद्र मोदी पुश्पांजली अर्पित कर रहे हैं श्रद्धांजली अर्पित कर रहे हैं जलांजली अर्पित कर रहे हैं समूचे राष्ट की ओर से और निश्चित तोर से इसी छण का इंतजार शतापदियों से समूचे राष्ट को था पड़ागत मागत पाही प्रभो निश्यतोर से समूचे राष्ट की समेकित शक्ति काया समूचे सनातन संस्कृती का आज अभ्यूदे का दिन है और कहा गया है कि तन की शक्ति हर्दय की श्रद्धा आत्म तेज की धारा आज जगा है जग जननी का सोया भाग्य सितारा कोटी पुश्प चढ रहे देव को शुभ चरणों पर कोटी चरण बढ़ रहे धेय की ओर निरंतर और निश्यतोर से ये धेय है समूचे विश्व कल्यान का ये धेय है जगत गुरु भारत का ये धेय है एक भारत शेष्ट भारत का समर्थ भारत का सशक्त भारत का आत्म निर विक्सित भारत का और अंतता जगद गुरु भारत का और जगद गुरु संस्कृती के प्रणेता विश्व में मर्यादा को प्रतिष्ठित करने वाले मर्यादा पुर्शोत्तम श्रीराम विश्व के लिए अभूत पूर्वनिदी हैं क्योंकि हमारी ही संस्कृती समता की बात अपने भकतों को धर्शन देते हैं। तो इस धराधाम के रूप में भक्तों को दर्शन देते हैं इसके बाद आप नित्या वतार जो संत स्वरूप माने जाते हैं उन स्वरूप में भी भगवान लगातार अपने दर्शनों को दर्शनों के लिए भक्तों को ग्रदार्थ करते रहते हैं और आप देखी कि अग्व नगाव सुंद्र विक्र मेघष श्यां गंगा तुलसी राजमान स्वयम जो दामोदर कुंड से आए हैं वो वी राजमान है और ये सुंद्रा मेग शाम भई भगवान शिराम जब रघुमंश के पती होते हैं तो वो रघुपती होते हैं जब भगवान शिराम का राज्या विशेक होता है वो राजा राम होते हैं जब वो अहिला मा का उधार करते हैं तो वो होते हैं पतित पावन और जब मिद्ला जनक पुर्धाम में जाकर मया सीता के साथ वास इस्वार करते हैं तो हो जाते हैं सीता राम लेकिन भगवान आज ना रभुपती हैं ना राजा राम हैं ना पतित पावन हैं नो सीता राम हैं वो सिर्फ और सिर्फ और शल्या के रागाउं हैं आज पॉश के शुक्ल बादसी के पावन दिवस पर जब भगवान शी राम पधारे हैं प्राण को प्रिष्टित हुए हैं तो माक और शिल्या अत्यंत प्संद होंगी भगवान सूर जिनके वंश में भगवान शी राम ने जन्म लिया इस वक्त जो प्रतक्ष दर्शन दे र कर रहे होंगे मैं इस वक्त जो मन मेरे मन में मेरे भाव आ रहा है कि इस वक्त द्रीडों की इस वक्त विवल नजर आ रही होगी भावनाओं में नजर आ रहा होगी इस स्वर्ग लोग में इंद्र इस वक्त मृदं का ताल मृदं का वादन कर रहा होंगे देवता इस वक्त झाल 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 आल आल झाल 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 में झाल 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 राम मंदिर के भूमिपुजन के बाद से प्रती दीन पुरे देश में उमंग और उत्सा बढ़ता ही जा रहा था निर्मान कार्य देख देश वास्यों में हर दिन एक नया विश्वास पैदा हो रहा था आज हमें सदियों के उस धैर्य की धरोहर मिली है आज हमें स्री राम का मंदिर मिला है गुलामी की मानसिक्ता को तोड़ कर उठ खड़ा हो राष्ट अतीत के हर दंस से होंसला लेता हुआ राष्ट ऐसे ही नव इतिहास का स्रजन करता है आज से हजार साल बाद भी लोग आज की इस तारिक की आज के इस पल की चर्चा करेंगे और यह कितनी बड़ी राम कृपा है कि हम सब इस पल को जी रहे हैं इसे साक्षाद घटीत होते देख रहे हैं आज दिन दिशाएं दिख दिगंत सब दिव्यता से परिपूर्ण है यह समय सामान्य समय नहीं है यह काल के चक्र पर सर्वकालिक शाय से अंकित हो रही अमीट स्मृति रेखाएं साथियों हम सब जानते हैं कि जहां राम का काम होता है वहां पवन पुत्र हनमान अवश्य विराजमान होते हैं इसलिए मैं राम भक्त हनमान और हनमान गटी को भी प्रणाम करता हूं मैं माता जान की लक्ष्पन जी भरत सत्रुग्ण सब को नमन करता हूं मैं पावन अयोध्यापुरी और पावन सर्यु को भी प्रणाम करता हूं मैं इस पल दैविय अनुभव कर रहा हूं कि जिनके आशिरवात से यह महान कार्य पूरा हुआ है वे दिव्य आत्माएं वे दैविय विभूतियावी इस समय हमारे आस पास उपस्तित है मैं से भी दिव्य चेत्राओं को भी कृतज्यता पूरवक नमन करता हूं मैं आज प्रभूस्री राम से छमा याचना भी करता हमारे पुर्शार्थ हमारे त्याग तपस्या में कुछ तो कमी रह गई होगी कि हम इतनी सदियों तक यह कार्य कर नहीं पाए है आज वो कमी पूरी हुई है मुझे विश्वास है प्रभू राम आज हमें अवश्य शमा करेंगे मेरे प्यारे देश्वासियों त्रेता में राम आगमन पर पुझ्य संत तुल्शिदाज ने लिखा है प्रभू बिलो की हर्फे पुरबासी जनित वियोग विबत्ति समनासी अर्थात प्रभू का आगमन देकर ही सब अयोध्यवासी समगर देश्वासी हर्थ से भर गए लंबे योग से लंबे वियोग से जो आपत्ति आई थी उसका अंत हो गया उस कालखन में तो वो वियोग केवल चौदा वर्षों का था तब भी इतना सही था इस यूग में तो अयोध्याव और देश्वासीों ने सेंकडों वर्षों का वियोग सहा है हमारी कई कई पीडियों ने दियोग सहा है भारत के तो संविधान में उसकी पहली प्रती में भगवान राम विराजमान है संविधान के अस्तित्व में आने के बाद भी दसकों तक प्रभु सिर्राम के अस्तित्व को लेकर कानूनी लड़ाई चली मैं आभायर वेक्त करूँगा भारत की न्याय पालिका का जिसने न्याय की लाज रख ली न्याय के परियाय प्रभुराम का मंदिर भी न्याय बद्ध तरीके से ही बना साथियों आज गाउं गाउं में एक सार्थ किर्टन संकिर्टन हो रहे हैं आज मंदिरों में उत्सव हो रहे हैं स्वच्छता अभ्यान कलाए जा रहे हैं पुरा देश आज दिपावली मना रहा है आज शाम घर घर राम जोती प्रजवलित करने की तैयारी है कल मैस्री राम के आशिरवात से दनोश कोडी में राम सेतु के आरंब बिंदू अरिचल मुनाई पर था जिस गड़ी प्रभु राम समुद्र पार करने निकले थे वो एक पल था जिसने काल चक्र को बदला था उस भाव मैं पल को मैसूस करने का मेरा ये बिनम्म प्रयास था वहां पर मैंने पुष्ट बंदना की वहां मेरे भीतर एक विश्वास जगा की जैसे उस समय काल चक्र बदला था उसी तरह अब काल चक्र फिर बदलेगा और शुब दिशा में बढ़ेगा अपने ग्यारा दिन के व्रत अनुष्ठान के दौरान मैंने उन स्थानों का चरण प्रस करने का प्रयास किया जहां प्रभु राम के चरण पढ़े थे चाहे वो नासिक का पंच्वटी दाम हो करला का पवितर त्रिपायर मंदीर हो आंधर प्रदेश में लेपाक्षी हो स्री रंगम मैं रंगनाथ स्वामी मंदीर हो रामेश्वरम में स्री रामनाथ स्वामी मंदीर हो या फिर धनुष्कोडी मेरा सवभाग है कि इसी पुनित पवित्र भाव के साथ मुझे सांगर से सर्यू तक की यात्रा का आउसर मिला सांगर से सर्यू तक हर जगर राम नाम का वही उत्सव भाव छाया हुआ है प्रभु राम तो भारत की आत्मा के कन कन से जुड़े हुए है राम भारत वासियों के अंतर मन में विराजे हुए है हम भारत में कहीं भी किसी की अंतर आत्मा को चुएंगे तो इस एकत्व की अनुभूती होगी और यही भाव सब जगह मिलेगा इससे उत्कुष्ट इससे अधीक देश को समायोजीत करने वाला सुत्र और क्या हो सकता है मेरे प्यारे देश वासियों मुझे देश के कोने कोने में अलग अलग भाशों में रामायन सुनने का अउसर मिला है लेकिन विशेस कर पिछले ग्यारा दिनों में रामायन अलग अलग भाशा में अलग राज्यों से मुझे विशेस रुप से सुनने का मोका मिला राम को परिभाशित करते हुए रुश्यों ने कहा है रमंते यश्मिन इती रामह अर्थात जिसमें रम जाए वही राम है राम लोक की इस्मृतियों में परवसे लेकर परंपराओं में सर्वत्र समाय हुए हर्यूग में लोगों ने राम को जीया है हर्यूग में लोगों ने अपने अपने शब्दों में अपनी अपनी तरह से राम को अभिव्यक्त किया है और ये राम रस जीवन प्रवा की तरह निरंतर बहता रहता है प्राचिन काल से भारत के हर कौने के लोग राम रस का आचमन करते रहे हैं राम कथा असीम है और राम आयन भी अनिंत है राम के आदर्श राम के मुल्य राम की सिक्षाएं सब जगह एक समान है प्रिये देश वाचियों आज इस आइतिहाजिक समय में देश उन व्यक्तित्वों को भी याद कर रहा है जिनके कारिया और समर्पन की वज़े से आज हम ये शुब दिन देख रहे हैं राम के इस काम में कितने ही लोगों ने त्याग और तपस्या की पराकास्था करके दिखाई है उन अंगिनत राम भक्तों के उन अंगिनत कार सेवकों के और उन अंगिनत संत महत्माओं के हम सब रनी है साथियों आज का ये अवसर उत्सवता का ख्षण तो है लेकिन इसके साथ ही ये ख्षण भारतिय समाज की परिपक्वता के बोध का भी ख्षण है हमारे लिए ये अवसर सिर्फ विजय का नहीं विनय का भी है दुनिया का इतिहास साक्षी है कि कई राष्ट अपने ही इतिहास में उलज जाते हैं ऐसे देशों ने जब भी अपने इतिहास की उलजीवी गांटों को खोलने का प्रयास किया उन्हें सफलता पाने में बहुत कठिनाई आई बलकि कई बार तो पहले से जादा मुश्टिल परिस्थित्या बन गई लेकिन हमारे देश ने इतिहास की इस गांट को जिस गंबीरता और भावकता के साथ खोला है वो यह बताती है कि हमारा भविश हमारे अतीच से बहुत सुन्दर होने जा रहा है वो भी एक समय था जब कुछ लोग कहते थे कि राम मंदिर बनागा तो आग लग जाएगी ऐसे लोग भारत के सामाजिक भाव की पवित्रता को नहीं जान पाएगे राम लला के इस बंदिर का निर्मा भारतिय समाज के शांती धैरिय आपसी सद्भाव और समन्वय का भी प्रतीक है हम देख रहे हैं यह निर्मान किसी आग को नहीं बलकि उर्जा को जन्म दे रहा है राम मंदीर समाज के हर वर्क को एक उजवल भविश के पत पर बढ़ने की प्रेणा लेकर आया है मैं आज उन लोगों से आहवान करूंगा आये आप मैसूस कीजिए अपनी सोच पर पुनर्विचार कीजिए राम आग नहीं है राम उर्जा है राम विबाद नहीं राम संगाधान है राम सिर्फ हमारे नहीं है राम तो सब के हैं राम बरतमान नहीं, सिरफ बरतमानी नहीं, राम अनन्त काल है, साथियों, आज जिस तरफ राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के इस आयोजन चे पूरा विश्व जुड़ा हुआ है, उसमें राम की सर्व व्यापकता के दर्शन हो रहे हैं, जैसा उत्सव भारत में हैं, वैसा ही अनेक देशों में हैं, आज अयोज्ध्या का ये उत्सव, रामायन की उन वैश्विक परंपराओं का भी उत्सव बना है, राम लला की ये प्रतिष्ठा वसुदहेव कुटम कम के विचार की भी प्रतिष्ठा है, साथियों, आज अयोध्या में केवल श्री राम के विग्र रूप की प्राण प्रतिष्ठा नहीं हुई है, ये श्री राम के रूप में साक्षात भारतिय संस्क्रिति के प्रति अटूट भी स्वाज की भी प्राण प्रतिष्ठा है, ये साक्षात मानिवे मुल्यों और सर्वोच्य आदर्शों की भी प्राण प्रतिष्ठा है, इन बुल्यों की इन आदर्शों की आवशक्ता आज संपूर्ण विश्व को है, सर्वे भवन को सुखे जाए, ये संकल्प हम सद्यों से दोहराते आए हैं, अज उसी संकल्प को राम मंदिर के रूप में साक्षात आकार मेरा है, ये मंदिर मात्र एक देव मंदिर नहीं है, ये भारत की द्रश्टी का, भारत के दर्शन का, भारत के दिख दर्शन का मंदिर है, ये राम के रूप में राष्ट्र चेतना का मंदिर है, राम भारत की आस्ता है, राम भारत का आधार है, राम भारत का विचार है राम भारत का विधान है राम भारत की चेतना है राम भारत का चिंतन है राम भारत की प्रतिष्टा है राम भारत का प्रताब है राम प्रभा है राम प्रभाव है राम नेती भी है राम नीती भी है राम नित्यता भी है, राम निरंतरता भी है, राम विबु है, विशद है, राम व्यापक है, विश्व है, विश्वात्मा है और इसलिए, जब राम की प्रतिष्ठा होती है, तो उसका प्रभाव वर्षों या सताद्योता की नहीं होता है, उसका प्रभाव हजारों वर्षों के लिए होता है महर्ची वालमिकी ने कहा है, राज्यम दस सहस्त्रानी प्रप्य वर्षानी रागवा, अर्थात राम दस हजार वर्षों के लिए राज्य पर पतिष्ठीत हुए, यानि हजारों वर्षों के लिए राम राज्य स्थापित हुआ जब त्रेता में राम आये थे, तब हजारों वर्षों के लिए राम राज्य की स्थापना हुई हजारों वर्षों तक राम, विश्व पत्थ प्रदर्षन करते रहे थे और इसलिए मेरे प्यारे देश्वासियों आजयो द्याभूमी हम सभी से प्रतेग राम भक्त से प्रतेग भार्तिय से कुछ सवाल कर रही है स्री राम का भव मंदिर तो बन गया अब आगे क्या सद्यों का इंतजार तो खत्म हो गया अब आगे क्या आज के इस अउसर पर जो दैव जो दैव यह आत्माएं हमें आशिर्वाद देने के लिए उपस्तित हुई हैं हमें देख रही हैं उन्हें क्या हम ऐसे ही विदा करेंगे नहीं कदापी नहीं आज मैं पूरे पवित्रमन से महसूस कर रहा हूं कि काल चक्र बदल रहा है यह सुकत संयोग है कि हमारी पीडी को एक काल जैपत के सिल्पकार के रुप में चुना गया है हजार वर्स बात की पीडी राष्ट निर्मान के हमारे आज की कारियों को याद करेंगी इसलिए मैं कहता हूँ यही समय है सही समय है हमें आज से इस पवित्र समय से अगले एक हजार साल के भारत की नीव रखनी है मंदिर निर्मान से आगे बढ़कर अब हमें सभी देशवासी यही इस पल से समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत के निर्मान की सोगंद लेते हैं राम के विचार मानस के साथ ही जन मानस में भी हो यही राष्टन निर्मान की सीड़ी है साथियों आज के यूग की मांग है कि हमें अपने अंतर करण को विस्तार देना होगा हमारी चेतना का विस्तार देव से देश तक राम से राष्ट तक होना चाहिए हनुमान जी की भक्ति हनुमान जी की सेवा हनुमान जी का समर्पन ये ऐसे गुण हैं जीने हमें बहार नहीं खोजना पड़ता प्रतेग भारतिय में भक्ति सेवा और समर्पन के भाव समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत का आधार मनेंगे और यही तो है देव से देश और राम से राष्ट की चेतना का विस्तार दूर सुदूर जंगल में कुटिया में जीवन गुजारने वाली मेरी आदिवासी मा शबरी शबरी का ध्यान आते ही अप्रतेम विश्वाज जागरुद होता है मा सबरी तो कब से कहती थी राम आएंगे प्रतेग भारतिय में जन्मा यही विश्वास समर्थ सक्षम भग्व्य भारत का अधार मनेगा और यही तो है देश देव से देश और राम से राष्ट की चेतना का विस्तार हम सब जानते हैं कि निशाद राज की मित्रता सभी बंदनों से परे हैं निशाद राज का राम के प्रति सम्मोहन प्रभु राम का निशाद राज के लिए अपनापन कितना मौलिक है सब अपने हैं सभी समान है प्रत्य भारत्य में अपनत्व की बंदुत्व की ये भावना समर्थ सक्षम भग्य दिव्य भारत का आधार बनेगी और यहीं तो है देव से देश और राम से राश की चेतना का विस्तार साथियों आज देश में निराशा के लिए रत्ती भर्भी स्थान नहीं है मैं तो बहुत सामान्य हूँ मैं तो बहुत छोटा हूँ अगर कोई ये सोचता है तो उसे गिलहरी के योगदान को याद करना चाहिए गिलहरी का स्मरणी हमें हमारी हिचक तो दूर करेगा हमें सिखाएगा कि छोटे बड़े हर प्रयास की अपनी ताकत होती हैं अपना योगदान होता है और सब के प्रयास की यही बावना समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत का आधार बनेगी और यही तो देव से देश और राम से राष्ट का राष्ट की चेतना का विस्तार साथ्यों लंका पती रावन प्रकांड ग्यानी थे अपार शक्ति के ध्यनी थे लेकिन जटायू जटायू जी की मुल्य निष्ठा देखिए वियम महाबली रावन से भीड़ गये उन्हें भी पता था कि वो रावन को प्रास नहीं कर पाएंगे लेकिन फिर भी उन्होंने रावन को चनोती दी करतव्य की यही पराकास्ता समर्थ सच्छम भव्य दिव्य भारत का अधार है और यही तो है देव से देश और राम से राष्ट की चेतना का विस्तार आएए हम संकरपले के राष्ट निर्मान के लिए हम अपने जीवन का पल पल लगा देंगे राम काज से राष्ट काज समय का पल पल शरीर का कण कण राम समर्पन को राष्ट समर्पन के देश से जोड देंगे मेरे देश वासियों प्रभु सी राम की हमारी पूजा विशेश होनी चाहिए ये पूजा स्वा से उपर उठकर के समस्ति के लिए होनी चाहिए ये पूजा अहम से उठकर वयम के लिए होनी चाहिए प्रभु को जो भोग चड़ेगा वो विख्सित भारत के लिए हमारे परीश्रम की पराकाश्टा का प्रसाद भी होगा हमें नित्य पराकम पुर्शार समर्पन का प्रसाद प्रभुराम को चड़ाना होगा इनसे नित्य प्रभुराम की पूजा करनी होगी तब हम भारत को वैववशाली और विख्सित बना पाएंगे मेरे प्यारे देश वास्टियों ये भारत के विकास का अमर्त काल है आज भारत युवाश शक्ति की पूंजी से बरा हुआ है उर्जा से बरा हुआ है ऐसी सगारत्मक परिस्तितियां पिर न जाने कितने समय बाद बनेगी हमें अब चूकना नहीं है हमें अब बैठना नहीं है मैं अपने देश के युवाओं से कहूंगा आपके सामने हजारों वर्ष की परंपरा की प्रिनना है आप भारत की उस पीड़ी का प्रतिनी दित्व करते हैं जो चान पर तिरंगा लहरा रही है वो पंद्रा लाग किलोमेटर की आत्रा करके सूर्य के पांच जाकर मिशान आजित्य को सफल बना रही है जो आस्मान में तेजस और सागर में विक्रान का पर्चम लहरा रही है अपनी विरासत पर गर्व करते हुए आपको भारत का नव प्रभात लिखना है पनंपरा की पवित्रता और आधुनिक्ता की अनंतता दोनों ही पत पर चलते हुए भारत सम्रुद्धी के लक्स तक मेरे साध्यों आने वाला समाए अब सफलता का है आने वाला समाए अब सिद्धी का है ये भव्य राम मंदिर साच्ची बनेगा बारत के उतकर्स का भारत के उदय का ये भव्य राम मंदिर साच्ची बनेगा बव्य भारत के अब्युदय का विक्सित भारत का ये मंदिर सिखाता है कि अगर लक्ष सत्य प्रमानित हो, अगर लक्ष सामुहिक्ता और संगर्दिक सक्ती से जन्वा हो, तब उस लक्ष को प्राप्त करना और संबहु नहीं है ये भारत का समय है, और भारत अब आगे बढ़ने वाला है, सताअब्दियों की प्रतिक्षा के बाद हम यहां पहुँचे हैं, हम सब ने इस युक का, इस कानखन का इत्लिजार किया है अब हम रुकेंगे नहीं, हम विकास की उंचाई पर जाकर ही रहेंगे इसी भाव के साथ, राम लला के चरणों में प्रणाम करते हुए, आप सभी को बहुत-बहुत सुपकामराए, सभी संतों के चरणों में मेरे प्रणाम शियावर राम चंद्र की, शियावर राम चंद्र की, शियावर राम चंद्र की मैं आप से निविदन करूंगा, अभी थोड़ा आशन ग्रहन करिये मानने प्रधान मंत्री जी यहां से कुबेर तिला की और प्रस्थान करेंगे मानने प्रधान मंत्री जी के यहां से स्थान से प्रस्थान के प्रस्थात, हमारे मेहन निर्त को पालदास जी के शिष्ष्यकणों से निविदन करूंगा, मंच पर आकर उनको नीचे की और ले जाए. जानकी दास जी अब मंच पर आजिए. मानन जी, मोहन राव जी, भाईया जी कहीं मिलेगे? मानन ये प्रधान मंत्री, सादू संतों के निकट की ओर जा रहे हैं. मानन ये प्रधान मंत्री जी बहुत निकट पहुच गए हैं संत माप पुरुशों के. देव से देश और राम से राश्टर का निर्मार. यानि कि राश्टरी ये चेतना में जो राम विराजे हैं, वो राश्टरी ये जन्मानस में राम के गुड़ों का आउतार हो. मानस में जो राम हैं, उनके गुड़ों का भारत के जन्मानस में अंगिकार हो. निश्चित तोर से राश्टर निर्मार के एक हजार वर्षों का जो स्वप्ण प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने दिखाया है, वो निश्चित तोर से पूरी दुनिया के सामने भारत भारतियता को नए रूप में व्यक्षाइद करता है, सनातन संस्कृति को नए स्वरूप में व्यक्षाइद करता है. हमारी ही संस्कृती कहती है संग अच्छध्वम संवद्ध्वम संवो मनांसी जानताम हमारी ही संस्कृती कहती है सहनाववतु सहनवभुनक्तु हमारी ही संस्कृती कहती है कि हम विश्व बंधुत्व के लिए अपना सर्वस्व नियुच्छावर करें राष्ट निर्मार में अपना सर्वस्व अंशुदान करें। कुछ तो खास है इस अयोध्या धाम में जो निर्गुण निराकार परब्रम्ह को सगुण साकार बना देता है। राम सब के हैं राम सर्वत्र हैं और इसलिए आज एक ऐसे ही अध्भुत अलोकिक स्वरूप में बाल रूप में पांच वर्ष के राघव अब अपने भक्तों को नए नवीन नूतन दर्शन के लिए पधार चुके हैं। स्वागत कीजिए भगवानशी राम का इस नए अवतार में आज के इस अलोकिक दिव्य द्वादशी के तिथि में जब कूर्म अवतार का दिन आज भगवानशी राम ने एक बार फिर से अवतार लिया। भराधाम, अयोध्याधाम, सर्यू, सबकुछ प्रसंद, आनंदित, उल्लसित। मत, पंथ, सबका यहाँ पर संबिलन हुआ है, एक यहाँ पर ऐसा समागम हुआ है, जो सनातन संस्कृति के शास्वत त्वरूप को स्थापित करता है, यहाँ पर शैव, वैशलो, शाक्त, पत्य, गडपत्य, सिख, बौध, जैन, दशानन, संकर, रामानुन, संप्रदाय, निम्बारका संप्रदाय, विश्रुनामी संप्रदाय, रामसनेही संप्रदाय, पंथों में घीसा पंथ, गरीब दासी, गौडिया, कबीर पंथी, वालमीक पंथी, धार्मिक संगठनों में अनेकानेक, विश्व कल्यान में लगे हुए, भारत निर्मान में संगटनों के प्रत्निधी, महिमा समाज, अकाली, निरंकारी, नामधारी, राधास्वामी, वरकरी, वीरशयो, हर कोई भारत की सवस्त मत पंतराय की जो अलग अलग धाराये हैं, वो आज उनका यहाँ पर समागम हुआ है, आज उनका यहाँ पर संगम हुआ है, और पूरी इससे मैंने पाया तन्मन, इससे मैंने पाया जीवन, मेरा तो बसकर्तव यही, सब कुछ कर दू इसको अरपण, मैं तो समाज की थाती हूँ, मैं तो समाज का सेवक हूँ, मैं तो समश्ट के लिए व्यश्ट का कर सकता बलिदान अभय, हिंदू तन्मन, हिंदू जीवन, रग रग हिंदू मेरा परिशे, तो निश्चित तोर से एक जो हमारी स्थनातन सं प्रतीक है वो आज पूरी दुनिया देख रही है इस परम अजुध्याधाम से वर्षों की तपस्या पूर्ण हुई इस राष्ट की कई वर्षों की तपस्या पूर्ण हुई है उन संतों की जो लगातार भगवान शीराम के लिए अपना सर्वस्व बलिदान करते रहे तपस पूर्ण हुई क्योंकि वर्षेस्त और परशीरंगम और स्री रामेश्वनम से खुद भगवान शीराम के लिए उपहार लेकर के आए और उपहार तो समस्त देश से यहां पर पहुच रहे हैं कोई रामलला के लिए भोग ने च्छावर कर रहा है तो कोई उनके लिए हीरे शीराम सब के हैं सर्वत्र हैं और इसलिए शायद ही कोई ऐसा राज्य हो इस राश्च्र का जिसने भारत भूमवि में अयोध्या धाम में भगवान शीराम के नव्य और भव्य मंदिर के निर्माण में अपना योगदान न दिया हो यहां पर पत्थर आते हैं राजस्थान से कारीगरी होती है तमिल नारुड से पच्ची कारी होती है उडिसा से श्रम जीवी होते हैं बिहार उत्तर प्रदेश से और जो प्रांड पतिष्ठा होती है वो 140 करोड रोगों के जन मानस की भावना को केंद्र में रखकर राष्ट के अध्यक्ष राष्ट के नेता भावान है कि भक्ति मुक्ति साधकम भारतम धर्म कर्म नैश्ठिकम भारतम रीती नीती संस्कृतम भारतम शस्त्र शास्त्र धारकम भारतम शक्ति युक्ति संब्रितम भारतम और निश्चित तोर से यह आज एक संकल्प के सिध्धि का दिन है और आज ही एक शपत लेने का भी दिन है आज ही एक और सोगंध लेने का दिन है जिसमें कहा जाता है कि अजयाम्च विश्वश्व देहिश शक्तिम सुशीलम जगद्येन नम्रम भवेत शुर्तम चैवयत यतंत का कीरण मारगम स्वयंग स्वीकृतम ना सुगम कारियेत है प्रभू हमें ऐसी शक्ति दे कि कि विश्व में हमें कोई चुनोती न दे सके ऐसा शुध चरित्र दे जिसके समक्ष संपोर्ण विश्व नतमस्तक हो और ऐसा ज्यान दे जो की स्वेंग स्वीकृत कंट का कीरण मारगों को सुगम बना दे और सभी कंटका किरण मारगों को सुगम बनाते हुए हम भारत को जगत गुरु की पदिवी पर विश्व में स्थापित कर सके। यही कहा गया है कि परम वईभवम मेत नेतु मेतत स्वराश्टम। हम अपने राश्ट को परम वईभो पर प्रतिष्ठित करें और इसी का हवान प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने अयोध्या धाराधाम से आज इस योगांत कारी छण में दुनिया को दिया है। सर्यूह सगुणप्पमान तन निवासी जगननाथ सत्यम सत्यम वदाम हम भगवान शिव जो की जगत गुरु हैं भगवान शिव जो स्री राम के सखा हैं भगवान शिव जो स्री राम के स्वामी हैं स्वयम्मा पारवती से कहते हैं कि अयोध्या जो परब्रम स्वरूपा ह सर्यू के अक्तीर्थ जोकी साकार जलाकार परमपुरुष परमात्मा की स्वरूपा है उस अयुध्या के निवासी समस्त जीव जगन्नात स्वरूप है जो इस वक्त सास ले रहे हैं अयुध्या में वो भी अयुध्यावासी है जो अपने मन से इस दृष्य को देख रहे हैं वो भी आयोध्यावासी हैं, जो परिकलपना कर रहे हैं, कि वो कभी आयोध्या आएंगे, भगवान शी राम के दर्शन करेंगे, वो भी इस वक्त आयोध्यावासी हैं, और आयोध्यावासी हैं, इसलिए जगन्नात स्वरूप हैं, और उन सभी जगन्नात स्वरूप परब्र परमात्मा के प्रेमी संतों के चरणों में चारणार विंदों में बारम बार प्रणाम करते हुए बार बार वही धुन निकलती है कि भगवान शीराम सब के हैं लेकिन वो संतों के मन में रमते हैं इसलिए तो वो राम कहलाते हैं और इस वक्त आप देख रहे हैं संतों का कि धरा को आज संथ विवल होंगे उनके नयन सजल होंगे भगवान शीराम को अपने बीच पाकर अपने बीच एक नव्द और भव्द रूप में पाकर उस कृष्णवर्ण की पांच वर्ष के बालक की रूप में राघो को पाकर जो आज कल्यूग में त्रेता युक से उतर क Stephen नव्द चाहते होंगे सजो लेना चाहते होंगे और आप सभी का मन कर रहा होगा कि एक बार można डियाम में और अजया वाशी वासी लिशन नाट बंगति है और यह समागम है अज संगम हुआ है विविद्ध मत धर्म पंथ संप्रदाय का पचास से अधिक आदिवासी गिरिवासी तटवासी द्वीपवासी जंजाती ये परंपराओं की उपस्ति इस आयोजन को समग्र समावेशी बनाती है पहली बार भारत की इस बहुरंगी संस्कृति का ऐसा भव्य आयोजन इस धर राम जन्म भूम के दिव्य नव्य प्रांगर में हुआ है निश्चत तोड़ से दुनिया आज देख रही है कि किस तरीके से एक नए भारत ताउदय हो रहा है शत शत आगातों को सहकर जीवित हिंदुस्थान हमारा जग के मस्तक पर रोली सा शोवित हिंदुस्थान हमारा जब दीप मुझे पश्चमी गगन के व्याप्त हुआ बरबर अधियारा किन तुचीर कर तमकी छाती चमका हिंदुस्थान हमारा हमारी संस्कृति इतनी प्राचीन है इतनी शास्वत है सनातन है सनातन इसे लिए कहा जाता है क्योंकि शाटर्पादी शाटर्पादी और दिलीप दोनों मंच्कियों और आसक पे हैं आजाओ थैर से चलिए जगरिया हो गुईयां जट्रपते सिंग और दिलीद दोनों अगर कहीं मेरी अवाद्टियों करता आशिकार मेरी जट्रपा कर्या रांश आपको ए अगर शेंगा ड करिया है डिक कर Small नुदया कंप है ते इसकली सिंगीर ए गिन आपके ज sabemुड़े बांवे मोरे राम आवद घर आए सं तोसी अखाड़ा कि म्या अगेare जा आपर नाम आगे आगे राम चले पाच चलिषेना पाच चलिषेना आगे आगे राम चले पाँच चली सेन आगे चले राम चले पाँच चली सेन हानो मान उड़ी आए मोरे राम आवद घरी आए आगे रेखर लोगवाद इना प्रोर टो आगे रेखर और नगे राम चले बाँच चली सेन कला तररा इना अपने राम ग्राई राम पाँच चली आए करेंगे वही जटायू जो हत्याचार के खिलाफ वही जटायू जो विशमता के खिलाफ अपने आपको उन्होंने जोग दिया अपनी आहुती दे दी और आप समझिये कि जिस पक्षी को जिस गिधराज को इस समाज में सबसे अधम माना जाता है क्योंकि वो मरे हुए पश्रों का मांस खा करके अपनी जीवन रक्षा करता है उसी पक्षी राज को भगवान ने अपनी गोद में रख करके अंतिम बिदाई दी उन्ही पक्षी राज को अपनी गोद में रख करके भगवान ने वो गति प्रदान की जो उन्होंने अपने पिता स्वयम श्री दशरत जी को प्रदान नहीं की वही दशरत जी जो स्वयम भी मनुके अवतार कहे जाते हैं वही दशरत जी जिन्होंने 33,000 वर्षों तक नैमिशा रण में तपस्या की मा शतरूपा के साथ और कशल्या और दशरत के रूप में अवतरित हुए भगवान शीराम को करशित कर लिया उन्होंने लेकिन भगवान शीराम ने उन्हें वो गति प्रदान नहीं की उन्हें वो गति प्रदान की जटायू को उस जटायू को जो पक्षी होते हुए भी उस पक्षी की भी श्रेणी में सबसे निम्नतम श्रेणी में आता है उसको भगवान श्री राम ने हरी का रूप प्रदान किया और हरी का रूप जब प्रदान किया तो जटायू हरी रूप में हो करके भगवान श्री राम की स्तुत करते हैं और संस्कृत में अध्यात्म रामायण में जो अध्वुत्स तुति जो जटायू जी ने की है उसका हम वरणन करेंगे लेकिन अभी आप जो तस्वीरे देख रहे हैं उसमें भगवान शिव का जलाबिशेक करते हुए क्योंकि भगवान शिव माना जाता है कि इस्ट तोर से लंका पर विजय प्राप्त करने के पहले जब भगवान शिरी राम ने राम सेतु का निर्माण किया तो समय रामेश्वरम में भगवान विश्वेश्वर की भगवान रामेश्वर की उन्होंने आराधना की यह हमारी संस्कृती है जो किसी युद्ध के पहले सेतु बनाने का कारे करती है यह हमारी संस्कृती है जो युद्ध की जगह नीतिक पर अपना ध्यान देती है यह हमारी संस्कृती है जो शास्वत सनातन मूल्यों के स्थापना के लिए अपना धूत लंका में भेशती है धर्म की स्थापना करने के लिए युद्ध का भी वरन करती है और कहती है यतह धर्मो तत्ठ विजय यही जहां धर्म है वहां जय है और निश्यत तुर से हमारे ही संसीय को पूरी दुनिया को चकित कर देती यह हमारी संसस्कृति है जो पूरी दुनिया के सामने ऐसा रूप प्रस्तुत करती है जो सत्यम है शीवम है सुन्गरम है भगवान शीवन के बारे में कहा गया है कि मैं आदी पुरुष निर्भैता का वर्दान लिये आया भूपर पैपी कर सब मरते आये मैं अमर हुआ लो विश पीकर अधरों की प्यास बुझाई है मैंने पीकर वहा आग प्रभर हो जाती दुनिय भस्मसाथ जिसको पलभर में ही छुकर भैसे व्याकुल फिर दुनिया ने प्रारंभ किया मेरा पुजं मैं नर नारायन नील बन गया तो इसमें क्या संशह क्ätzen के लिए हला हल को पीना, विश्व के कल्यान के लिए विश्व का वमन करना हमारी ही संस्कृती में है और ऐसे ही आराद देदेव महादेव की बंदना कर रहे हैं पुर्धान मंतरी नरेंद्र मोदी अमकारं विन्बो युक्तं नित्यं ध्यायंति योगिनह रामदं मोक्षदं चैवों कारायनमो नमह नमंति रिशयो देवा नमंत्यब सरसामगणा नमा नमंति देवेशं मकारायनमो नमह महादेवं महात्मानं महाध्यान परायनं महापापवरं देवं मकारायनमो नमह शिवम शांतम जगनाथम लोका नुब्रहकारकं शिवमे पतनित्यम शिकारायनमो नमह वाहनम भृषभोयस्यह वासुकी कंच भूशनम वामे शक्ति धरम देवं वकारायनमो नमह यत्रतत्रिस्थितव देवह सर्वव्यापी महेश्वरह योगुरु सर्वदेवानाम यकारायनमो नमह शडक्षरमिदं स्तोत्रम यह पठेचिवसनिधव शिवलोग मवापनोती शिमेन सहमोदते भगवान शिव की परिक्रमा करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ये प्राचीन कुबेर का टीला जहां पर अब आधनिक रूप में जटायू जो कि पक्षि की शेणी में त्रेता युग में उन्होंने मा सीता की सेवा में अपने प्राणों को सर्ग कर दिया जिने स्थल जहां पर जटायू का सबसे बड़ा मंदिर है वही स्थल जहां पर जटायू को सद्गति प्रधान की गई थी वही स्थल जहां पर जटायू और रामर का युद्ध हुआ था आज एक बार फिर से जटायू उसी पराक्रम के प्रतीक के रूप में जो की अत्याचार के खिलाफ है उसी उत्षर्ग के प्रतीक के रूप में जो धर्म के प्रती उत्षरक का द्योतक है आज फिर से जटायू श्री अयुध्या धाम में प्रतिष्टित हो रहे हैं कुवेर टीला और आपसे धोड़ी देर में द्रधानमंत्री मोदी उस दिव्य प्रतिमा को राश्ट में पधार चुके हैं और क्यों जटाई हुकम मुझे लगता है कि अनंद अनंद आत्माएं इस वक्त अयोध्या की धराधाम में आ चुकी है अवतरित हो चुकी है भगवान शीराम का बाल रूप में दर्शन करने के लिए अपना आशिरवात देने के लिए और अपनी कुछ कुछ भीट भगवान के चरणों में समर्पित करने के लिए अगाध शद्धा भगवान श्रीराम के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मन में पहुत पहले एक सामानने कारेकरता के रूप में अपने जम्मू कश्मीर प्रवास के दौराद उन्होंने जो पंग्तियां लि व्रिति को प्राप्त संघ्या हैं राम हमारा चिंतन दर्षन प्रित्य प्रवित्य और प्रग्यां राम चिरंतं जीवन मुल्यों का स्वर्णिम शिखर हैं राम हमारी संस्कृति के शाश्वत हस्ताक्षर हैं, राम हमारा धर्म, हमारा कर्म, हमारी गती हैं, राम हमारी शान, हमारा भाल, हमारी स्तुति हैं, बिना राम के आदर्शों के चर्मोतकर्ष कहां, बिना राम के इस भारत में भारत वर्ष कहां, योदगार प्रहनमंत्री नर राम मर्यादापुरशोत्वमश्रीराम सानातन संस्कृति के प्रदीक राम सत्यशास्वत सनातन स्रीराम भारत के आत्मतत्त्व श्रीराम जब आज उनका आयुध्या में ही वन्वास सवाप्ट हुआ है तो यह ःष्ण पूरे देश पूरी दुनिया और पूरी मानोता के लिए विलक्षण है। पूरी दुनिया और पूरी मानोता के लिए विलक्षण है। पूरी दुनिया और पूरी मानोता के लिए विलक्षण है। पूरी मानोता के लिए विलक्षण है। आप देख सकते हैं इस वक्त राम जनम भूमी मंदिर पर जो मंदिर है। के पास जो कुबेर टीला है वहाँ पर प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने जो एक मंदिर है। पूरी मानोता के लिए विलक्षण है। इसका जिन्नोधार राम मंदिर ट्रस्ट नहीं करवाया है। पहले से यह मंदिर यहां पर मौझूद था। उस मंदिर में पूजा अर्जना की है। कुवेर टीला है जहां पर प्रधान मंतरी ने यह पूजा अर्जना की है। करीब सौफुट उचा है और मिट्टी और पत्थों से बना हुआ है। तो इस मंदिर प्रांगण में सिर्फ राम लला ही विराजमान नहीं है। अन्य देवी देवता भी विराजमान है, भव्य मंदिर बनाया गया है। तोड़ी दिर में प्रधान मंतरी जटायू जी, पक्ची राज जटायू जी की भी प्रतीमा का अावरन करेंगे। जटायू के बिना रामायन पूरी तरह से कभी रामायन की चर्चा जटायू राज के बिना अधूरी है निकर जी निश्चित तोर पर जटायू राज के बिना ये चर्चा अधूरी है और फिलहाल ये जो आप मूर्ती देख रहे हैं रामलला का विग्रह देख रहे हैं ये परिसर में अगर कहा जाए तो आयोध्या धाम में प्रतीमा है इसको आप देखेंगे तो इसमें बाल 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 तत्व भी है देव तत्व भी है और राज कुमार की छहवी भी है जी लिश्ची तौर पर और ये सब के मन को मोहने वाली है मन को हरने वाली है और जिस तरह से आज प्रधार मंतरी ने अपने भाशन में कहा कि सदियों की प्रतीक्षा के बाद हमारे राम आ गए हैं सदियों की अभूतूर त्याग बलिदान और तपस्या के बाद हमारे राम आ गए हैं तो निश्ची तोर पर हमारे राम आ गए हैं और उसके साथ ही साथ हमारे राश्ट के स्वा की चेतना भी लोटी है पुदारमंत्री के शब्दों में और उसके साथ ही साथ कुछ संकल्ब भी लिये गए है आज इस राम मंदर परिसर से इस प्रांगर से और भगवान पराम के सामने वो सौगंध ली गई है विकसित भारत बना की समय है और इस समय को खाली नहीं जाने देंगे और राम मंदर के इस निर्माड के बाद इस भव दिव आयोध्या के में श्री राम जन्ग भूमी के इस मंदर निर्माड के बाद आखिर आगे क्या इस सवाल पर भी बहुत खुले मन से प्रधान मंत्री ने अपनी बात प्लेंडर पर लिखी हुए एक तारीख नहीं है 22 जनवरी 2014 लेकिन बलकि ये एक नए काल चक्र का उद्धार है और ये सकारात्मक है ये हमें प्रेरित करता है ये हमें आगे की ओड़ ले जाता है कि इस तारीख को कुछ दिनों तक कुछ सालों तक नहीं बलकि हजारों सालो तक इस तारीख को याद रखा जाएगा इस दिनांग को याद रखा जाएगा क्योंकि ये एक काल चक्र है और यहां से भारत जो है एक नए भारत का निर्मान हो रहा है जी बिल्कुल उन्होंने साफ तार पर कहा कि हमारे लिए ये आवसर सिर्फ विजय का नहीं बलकि विन रामदला टेंट में थे और महल में पहुच चुके हैं अपने घर पहुच चुके हैं जब हमें तस्वीर देख रहे हैं तो हमें नहीं भूलना चाहिए किस तरह से गुलाबी रंग के कनात के बीच टेंट के बीच में रामदला को रहना पड़ता था वहां पर सिहासन की हमारे दर्शक देख सकते हैं वो आभा मंदल नजर आ रहा है राम दला को और राम दला को का इस्थान यही था यही राम दला को विराजित होना था और आज राम दला 500 साल की तबस्या के बाद यहां पुनह विराजित हो गए और यह कुबेर टीले पर प्रदार मंत्री इस वक से आपने बताया बिल्कुल की यह एक तकरीवन सो फीट उची जगह है और लिक्री राम का आयोध्या धाम में जो आपने कहा कि श्री राम ही नहीं बल्कि बहुत सारे देवी देवता विराज मारे इसका एक बहुत अलग महत्वी यह भी है कि यह ऐसा माना जाता इस कुबे हूधार करवाये है राम मंदिर टरस्ट ने बलकि इहाँ पर गशी की प्रतीमा है माधा परवति की प्रतीमा है कार्थी के जी नंदी जी कुबेर जी स्वहयां यहां पर और नौदेवी देवताओं की पृतिमा इस्थापिती गई है तो इस कुबेर के टीले का बड़ा ही अपने दो बाते कहीं उनको जोड़ना चाहता हूँ, एक तो आपने कहा कि भगवान राम की प्रतिमा है ये सॉम्मिता और विनए भी अर्शाति है और भगवान राम का चरित्र है, वो उद्दात है, सॉम्म्म low का दिव है, भव्यः और पराक्रमी भी है, तो जो सॉम्मिता और पराक्रम का अधुत्य रूप है वो भगवान श्री राम का रूप है और आपने दूसरी बात जटायू की बात कहीं है जटायू का तीला है दरसल की तशीर का अनावरन कर रहे हैं उस प्रतिमा का ये देखिए कितनी भव ये मूर्ती है और निश्चित तोर पर जटायू जटायू आज भी याद किये जाएंगे कि जिस तरह से प्रधान मंत्री ने कहा कि वो जानते थे कि वो महाबली रावन के खिलाफ युद्ध नहीं जीत पाएंगे उनके वरुद्ध उसके बावजूद यहां तुमसी दास्जी कहा में जिक्र करता ज़रूरी है जो उन्हों चरितमाना इसमें जटायू और श्री राम के जिस समबात का जिक्र आता है वो बड़ाई सुंदर शब्दों में तुलसिदात तुलसिदाजी ने लिखाया वो लिखते है कि परहित बस जिन्हें के मानी माही तिन्हों कहूं जग दुरलब कुछ मनाही तनु तीज तात जाह यानि भगवान श्री राम जटायू महरास से कहते हैं कि जिनके मन में दूसरे का हित वस्ता है उनके लिए जगत में कुछ भी दुरलब नहीं है हे तात यानि हे जटायू हे तात शरीर छोड़कर आप मेरे परम धाम में जाये मैं आपको क्या दूँ आप तो सब कुछ पा जटायू की बीच में चुके हैं यह भाव भीना संवाद जो है प्रभू श्री राम झाटायू के बीच में जटायू के अंतिम्ixon में बार Cape से महल में उसी राम जी के घर में जटाहीू राज की वशाल परीमा लग रही है यह जी आपशना ठीना के दाश्वा आने वाली इस बात की गवा हैं जब प्रधानमंत्री जटाईू राज की इस प्रतिमा का अनावरण कर रहा है। गिन रहे थे जतायू ये देखिए ये दिवे तस्वीरे ये भी कही जाएंगी क्योंकि ये जो श्रमिक हैं ये वो श्रम साध्य लोग हैं जिनोंने इस मंदिर के निर्माण में भाग लिया है और पुश्प बर्शा कर रहे हैं यही बात पुश्प बताता है जो नीव के पत् उठ्धर को हैं एन ऻैजिस्टेंड स्संट्र्का और ये अपने कि औरके हैं जो प्राइज में वीया हुट्र इसटें हैं ये लुग जो प्ता एक जो चलन और यह जो भाव जिसमें कहते हैं कि जाकी रही भावना जैसी प्रभ मूरत देखी तिन तैसी तो इनके अंदर भी प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जो भाव देखते हैं उन्होंने एक नया रूप दिया है अगर आम यह किसका है कि त्रेता युग में जो कारेवा युगदान रहा है उसको अलंकरित करते हुए प्रधान मंत्री पुष्प गुच्छों के द्वारा पुष्पों के द्वारा और यह निश्चित तोर पर यह उनका जो एक भाव है यह अपने आप में बहुत ही प्रसंद्र करने वाला आहलादित करने वाला आनंदित करने और निश्चित तोर पर यह जो श्रमिक है वो अपने आप तो बहुत धन्य और महसूस कर रहे हुए इस बात मैं बताना चाहता हूं मैं इंटर्वी एक श्रमिक का देख रहा था तो बता रहे थे कि जो मुझे यहां से जो भी मुझे पैसा मिला है श्रम करने के बदले वो पाम जनम घूमिk ट्रस्ट पूभी में दान करके चला जाओंगा तो वो महाःदान है जी एक श्रमिक जिसके पूरी कमाई कीसम निर्मान के दोरान को समस्त कमाई अपनीसमस्त आये अगर राम मंदिर ट्रस्ट को दान कर देता है मैं मानता हूँ कि वो सबसे महान दान है और वो इन श्रमी को ने करके दिखाया है श्रम्दान के माध्धम से भी और अपनी भावनाओं के माध्धम से भी जी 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 निश्चित तो पर तो ये जो द्रिश हैं ये अभूत पूर्व है ये दरसल इसको कहा जाए कि ये द्रिश भी आँखों में बिठा लिया जाए तो गलत नहीं होगा जिस तरह से राम की प्रतिमा जिन्नों ने गड़ी दरसल वो जो इस राम के पूरे मंदिर को साकार जिन्नों ने किया इस जनभूमी के मंदिर को कितने कम समय में और कितना दिन मंदिर है उस हिसाब से निश्चित तोर पर यह जो श्रम देव हैं यह पूज़ी मुझे लगता है कि पहले हम कभी नहीं देखते थे भारत में और भी निर्मान हुए है लेकि इस तरह से श्रम भीरों करना करना यह अच्छी करमचारी जब जो थे उनके जिस तरह से चरण धोये थे प्रधान मंत्री ने तो यह बहुत अच्छी अन्य लोगों के लिए प्रेंडना बन सकती है और यह भविश्य के लिए प्रेंडना देती कि कोई भी कारी छोटा नहीं होता है नहीं था लोग जिस तरह से वहवार वि नहीं श्रम देवताओं ने बनाया है और निश्ची तोर पर अगर प्रधान मंत्री पुष्प वरशा कर रहे हैं तो यह उनकी बड़ा काम है उदारता भी है और सभी को मैं कहता हूं कि इसको सभी को जो राजनातिक नित्रत है और भी उनको भी इसको देखना चाहिए समझ आइधे की है बहुत शांदार द्रिशय है मन को विष्वल करनेवाले द्रिशय है यह सोचने की बात है बिल्कुल अभी कि कुछ शर्मिकों से बात्चीत भी थी हमारे डीडी निउस पर विए बात्चीत दिखाई गई थी कई श्रमिक के कह रहे हैं कि इनका मन इतना रम गय लेकिन वो नीव जिसके हातों ने ये निर्मान किया जिसे करकमलों से निर्मान किया है उन्हें कभी नहीं भूलना चाहिए और ये तस्वीर इस बात की गवाई देती हैं कि जब जब इस मंदिर का जिक्र होगा इसके निर्मान में लगे इन श्रमवीरों को भी हमेशा याद प्रसंग भी है और जो आपने नलीद से तोड़ना की वो भी निश्ची तोर पर इस बात को प्रमालित करती है प्रमान मंत्री ने जिस तरह से इन श्रम वीरों का इन श्रम साध्य जीविकों का अभिनंदन किया है वो अभूत्पूर जिया बिल्कुल जब राम सेतु का निर्मान हो रहा था तो मन में सवाल उठाता कि इतने तैयार करके इन श्रमी को ने करके दिखाया दिन रात 24 घंटे काम यहां पर लगातार चलता रहा और उसका जो नतीज़ा है वह आप टीवी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं क्या खूबसूरत नकासी नकाशी है कितना भव विद्व विविराट अच्छा अच्छा धम की बा कर्षण है जो अधितिये यह एक जो मंदिर विव बनकर निखर कर सामने आया है उसमें इन श्रम वीरों का बहुत बड़ा योगदान है और प्रधान मंत्री ने उनको अभिननदित करके यह साबित भी किया है कि में लुए मिलाने विए कुल्मन तो विशरा तो जो बात मैं कहह रहा है जटायू के समन्द में और भगवाठाच यह पराक्रम के संबंद में जी तो जब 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 जतायू प्राहत याग ने लगे तो उन्होंने इस श्री राव ने उन कि आप जाएंगे तो हमारे पिता महराज दर्शत से स्वर्ग में मिलेंगे लेकिन इस घटना का वरण ना करिएगा क्योंकि अगर मैं उनका असली पुत्र हूं तो रावन स्वयम अपने खांदान के समेथ जाएगा और इस घटना का वरण करेगा तो यह राम के पराकरम उनक तो कि सदैयों की प्रतिक्षा के बाद हमारे राम आ गये है सदीयों का अभूप्र विभूर्व त्या आ चुका है उल्सेय सदीयों की प्रतिक्षा के बाद हमारे प्रभू राम आ गए चैन्प अव्रूद्ध मेरा शरीर इस पन में प्रफुलित भी थ biss ृ और भा पंदित है बहुत प्रफुलित भी थे और भाव विभोर भी थे प्रधान मंत्री और ये भी कहा कि वो पूरी तरह से उर्जा से भड़े हुए है प्रधान मंत्री ने कहा ये तारीख नहीं नए काल्चक